Hello everyone and welcome to this class. A very very good morning to everyone. So guys, आज का जो हमारा सेशन है बहुत ही खास होने वाला है उन स्टूडेंट के लिए जो ssc je के मेंस की तैयारी कर रहे हैं। बिल्कुल। So guys, a very good good morning to everyone. So आज का जो हमारा सेशन है वो होने वाला है मेंस के क्वेश्चन के ऊपर। इस सेशन में मैं आप लोगों को ssc je के प्रीवियस ईयर जो मेंस के क्वेश्चन आए हैं वो सॉल्व कराने वाला हूं। ssc je mains, ssc je mains के मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कराने वाला हूं। तो ये सेशन हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है जिन स्टूडेंट का मेंस का एग्जाम आने वाला है, ठीक है। कि एसे राइटिंग, जो आपकी क्वेश्चंस की राइटिंग है वो आप कैसे करेंगे, किस डायरेक्शन में आप आंसर लिखेंगे, तो आपको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। बट इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं अपने बारे में कुछ बता देता हूं और अपनी प्रोफाइल के बारे में बता देता हूं। गाइस, मेरा नाम apoorv mittal है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और ये मेरी unacademy की प्रोफाइल अभी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। मैं डीटीयू का एलुमनाई हूँ गाइस। मेरी जो बीटेक हुई थी वो हुई थी इन द ईयर 2011। तो बीटेक मेरा जो है वो 2011 बैच का है और तब से ही मैं स्टूडेंट को पढ़ाने लग गया था। 8-9 साल का मुझे टीचिंग एक्सपीरियंस है और 5 साल से मैं इंडस्ट्री में जॉब कर रहा हूँ। क्योंकि स्ट्रक्चर इंजीनियर हूँ तो साइट पे daily day to day basis पे मैं सर्वेइंग, आरसीसी, स्टील, इन सबको, मतलब इन सारे सब्जेक्ट्स की प्रैक्टिकल नॉलेज इंप्लीमेंट करता रहता हूँ। जैसे आरसीसी स्ट्रक्चर, अ, मॉनिटर करता हूँ, क्या वो कोडल प्रोविजन के हिसाब से डिजाइन किए गए हैं, कास्ट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है। बिल्डिंग मेटल का डेली यूसेज आता है कि कंक्रीट के टेस्ट करने होते हैं, सर्वेइंग करना होता है साइट पे, ठीक है। तो ये सारे सब्जेक्ट मैं पिछले बहुत सालों से पढ़ा रहा हूँ। इंडिया की हर मेजर कोचिंग में पढ़ा चुका हूँ। 9 साल हो गए यार पढ़ाते पढ़ाते, तो आप इमेजिन करो इंडिया की हर मेजर कोचिंग में, हर मेजर सिटी में मैंने पढ़ाया और बहुत सारे रैंकर्स, बहुत सारे रैंकर्स को मैंने गाइड किया है ताकि वो भी अपनी मंजिल में पहुंच सकें। तो आप मेरे लेक्चर्स रेगुलरली देखा करिए यार, ताकि आप लोग भी अपनी मंजिल में, आपके जो भी एम है आप उसे जल्दी से जल्दी अचीव कर लें। These are my subjects, RCC, steel और सर्वेइंग। क्यों मैं इसके लिए जाना चाहता हूँ, देखिए, अ, आरसीसी, स्टील और सर्वेइंग के लिए मैं क्यों जाना चाहता हूँ कि एक तो सर्वेइंग का जो मेरा लेक्चर्स हैं यूट्यूब पे सबसे ज्यादा देखे वाने, देखे जाने वाले लेक्चर्स में से हैं। स्टील के लेक्चर्स जो मैं लेता हूं वो अपडेटेड कोड के साथ मैं लेता हूं। आरसीसी के जो भी अमेंडमेंट्स हुए हैं कोडल प्रोविजन में, उसको देखते हुए बिल्कुल, क्योंकि साइट पे यार डिजाइन करना होता है, जब तक मुझे खुद अपडेटेड कोड के बारे में नहीं पता होगा तो मैं कैसे डिजाइन करूंगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें जब साइट पे मैं देखता हूँ, चीजें सीखता हूँ, तो उन्हें लेक्चर्स में इंप्लीमेंट करता हूँ, तो इससे स्टूडेंट्स का बहुत भला होता है यार। और मैं प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ जब चीजें बताता हूँ तो उन्हें और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। बात करते हैं यार, ये मेरी unacademy की प्रोफाइल है। तो unacademy में जब से मैं जुड़ा हूँ, स्टूडेंट ने बहुत अप्रिशिएट किया है। ये जो वॉच टाइम है ऑलमोस्ट 1 मिलियन तक पहुंच चुका है, 1 मिलियन ऑफ वॉच टाइम। आप इमेजिन करो 10 लाख मिनट तक मेरे कंटेंट को स्टूडेंट्स ने अप्रिशिएट किया है, देखा है, तो कुछ तो अच्छा दिया होगा ना यार कंटेंट, ठीक है। 2300 से ज़्यादा स्टूडेंट मुझे फॉलो कर रहे हैं, एक सेशन में 2300 स्टूडेंट फॉलो कर रहे हैं, तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं यार कि कितने सारे स्टूडेंट्स का भला किया है, कितने सारे स्टूडेंट्स डायरेक्टली इनडायरेक्टली unacademy से मेरे थ्रू उन्होंने चीज़ें लर्न करी हैं, ठीक है। तो और 160 स्टूडेंट से ज़्यादा स्टूडेंट ने डेडिकेशन दिया है मुझे unacademy प्लेटफॉर्म पे। आपको अगर मेरी unacademy प्रोफाइल सर्च करनी है, आप गूगल पे apoorv mittal सर्च कर लीजिए, आपको मेरी unacademy प्रोफाइल मिल जाएगी। वहां पर आप मुझे फॉलो, फॉलो कर लीजिए। इसलिए बोल रहा हूँ फॉलो कर लीजिए क्योंकि जब भी मैं कोई क्लास लेता हूँ तो आपको आधा घंटा पहले नोट, नोटिफिकेशन आ जाएगा मैसेज के थ्रू, 15 मिनट पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा कि मैं किस टॉपिक पे कितने ड्यूरेशन की क्लास लेने वाला हूँ। तो इससे आपका टाइम सेव हो जाएगा। कोई टॉपिक ऐसा जो आपको नहीं आता है तो आपको नोटिफिकेशन आया, आप तुरंत मेरी क्लास में आ गए और आपने वो लेक्चर अपना, अ, देख के अपना टॉपिक इंप्रूव कर लिया। तो ये बेनिफिट है गाइस फॉलो करने के, ठीक है। सो गाइस ये मेरा अचीवमेंट है। तो unacademy में मुझे बेस्ट मैराथन का और बेस्ट एजुकेटर का अवार्ड मिला था जुलाई मंथ में। तो ये बहुत ही, अ, मतलब दिल के करीब है मेरे ये अवार्ड। रीज़न क्या है? क्योंकि यार ये अवार्ड इसलिए करीब है क्योंकि unacademy में इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हैं और उनके बीच में अगर आप किसी भी एक महीने में भी अगर आपको कोई अवार्ड मिलता है तो वो सच में काबिल तारीफ तो होता ही है। और ये जो अवार्ड है ये मेरे दिल के बहुत करीब है, ठीक है। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पे, आप A S M live search कर लीजिए या फिर unacademy सर्वेइंग सर्च कर लीजिए, unacademy सर्वेइंग। इनमें से कोई भी चीज़ आप सर्च करेंगे unacademy सर्वेइंग, तो आपको क्या होगा, मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। आप मेरा टेलीग्राम चैनल जरूर फॉलो कर लीजिए क्योंकि जितने भी सब्जेक्ट की समरी बुक है, अप-, मैंने अपनी प्रिपरेशन के टाइम पे सारी समरी बुक बनाई थी, वो सब मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे डाली हुई है। जाके देखिए एक बार, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिए। सारा स्टडी मटेरियल, सारे क्वेश्चन बैंक, वो सब मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे डाले हुए हैं। और जो भी मेरी क्लासेस होती हैं उनके लिंक भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर देता हूँ ताकि किसी भी स्टूडेंट की कोई भी क्लास मिस ना हो, ठीक है। बात समझ में आ गई? तो ये आप देखो सी ऑल पे जब क्लिक करेंगे, मेरी प्रोफाइल में जाके unacademy पेज पे जब जाके सी ऑल पे क्लिक करेंगे, आपको मेरी स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगी। ये कुछ मैंने स्पेशल क्लास ली है, पूरा सर्वेइंग मैंने स्पेशल क्लास में पढ़ाया है, जाके एक बार देखिए। अगर आपकी सर्वेइंग वीक है, पूरी सर्वेइंग आप कवर कर सकते हैं। इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, चाहे वो gate के लिए हो चाहे वो ESE के लिए हो, पूरी मैथमेटिक्स मैंने कवर कराई है स्पेशल क्लास में। जाके देखो यार, फ्री ऑफ कॉस्ट है, जाके देखिए, अपनी मैथ्स इंप्रूव करिए, अपनी सर्वेइंग इंप्रूव करिए, ठीक है। बहुत सारी स्पेशल क्लास लेता रहता हूँ, बट ये दो सब्जेक्ट मैंने पूरे थ्योरी और प्लस क्वेश्चन दोनों कवर कराए हैं, जाके एक बार देखिएगा। यूट्यूब पे जो स्टूडेंट एई और जेई की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आप कोई भी एई और जेई का एग्जाम देने जाएंगे, ये बाईस लेक्चर, 22 घंटे की वीडियो जरूर देख लीजिएगा। इसमें मैंने पिछले 15 साल के आरसीसी के जितने भी कोडल प्रोविजन है, जितने भी क्वेश्चन आए वो सारे कवर कराए हैं। 40,000 से ज्यादा स्टूडेंट देख चुके हैं। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, 40,000 से ज्यादा स्टूडेंट देख चुके हैं इस वीडियो को। जाके देखो यार, इतना बेहतरीन कंटेंट दिया है। पूरी आरसीसी आपके टिप्स पे आ जाएगी। और अगर आप थ्योरी कवर करना चाहते हैं तो apoorv mittal आरसीसी डालेंगे, ये 18 लेक्चर आपको मिल जाएंगे, जिसमें मैंने introduction, W S M, L S M cover कराया, जो कि आरसीसी का बेसिक्स है। डिजाइन क्राइटेरियाज पूरे बताए हैं, जाके आप देखिए, आपको बहुत फायदा मिलेगा और आपका सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। और ये 23 आवर्स की ये वीडियो है जिसमें मैंने ssc je के पिछले पंद्रह साल के सारे क्वेश्चन एक ही वीडियो में करा दिए, जाके देखिए। स्टेट ए जेई में तो बीएमसी और आर बीएमसी और आरसीसी का बहुत वेटेज है, ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट का वेटेज है इन दो सब्जेक्ट का, जाके देखो आपके कॉन्सेप्ट इंप्रूव हो जाएंगे। क्योंकि इन दोनों सब्जेक्ट के लिए मैंने मेहनत की, चालीस हज़ार स्टूडेंट से ज़्यादा का फायदा हुआ इन वीडियो से, तो unacademy ने ये जब अप्रिसिएशन देखा तो मुझे बेस्ट मैराथन का अवार्ड दिया था कि सारे जितने भी एजुकेटर मैराथन लेते हैं उसमें ये बेस्ट मैराथन थी, क्योंकि चालीस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स का फायदा हुआ है, तेरह हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट ने फीडबैक फॉर्म भरा था कि ये वीडियो यूट्यूब में पहली ऐसी वीडियो जो इतनी देर की है, एक ही वीडियो में सारा कुछ सॉल्यूशन उन्हें मिल जाता है। ठीक है, तो गाइज अब मैं बात करता हूं, अगर आप में से कोई unacademy सब्सक्रिप्शन लेना चाहता है या मेरी गाइडेंस में अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप ये कोड यूज करके A S M live code use करके आप unacademy सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसके बहुत मल्टीपल बेनिफिट है इस कोड को। ये कोड नहीं है यार, ये एक इमोशन है। इमोशन क्यों है यार? क्योंकि देखो आप मेरे कहने से या मेरा कोड यूज करके अगर आप एक रुपए का भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये मेरी जिम्मेदारी बन जाती है कि मैं आपका वो एक रुपये वर्थ करवाऊं। और मैं कैसे वर्थ करवाता हूँ गाइज, जो भी स्टूडेंट मेरा कोड यूज करके सब्सक्रिप्शन लेते हैं, पहली बात तो ये उनकी टेन परसेंट फीस रिड्यूस हो जाती है। दूसरी बात, unacademy के जितने भी एजुकेटर हैं सबके लेक्चर ओपन हो जाएंगे, चाहे वो मैकेनिकल के एजुकेटर हों, चाहे civil के हों, चाहे इलेक्ट्रिकल के हों, unacademy के हर एक एजुकेटर की वीडियोस ओपन हो जाएंगी, आप कोई भी वीडियो एक्सेस कर सकते हैं जितने भी ड्यूरेशन का आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं। अब बात करते हैं सर यही कोड क्यों? ये कोड इसलिए कि यार एक तो मुझे नौ साल का टीचिंग एक्सपीरियंस है और इन नौ साल के टीचिंग एक्सपीरियंस में मैंने इतना कुछ सीखा है कि स्टूडेंट को साल भर कैसे गाइड करें कि वो gate में चाहे कोई भी एग्जाम हो उसमें वो महारत हासिल कर ले, उसमें वो सिलेक्शन पा ले। ठीक है, सो जो भी स्टूडेंट मेरा सब्सक्रिप्शन ले, मेरे कोड का सब्सक्रिप्शन यूज करके कोड सब्सक्रिप्शन लेते हैं, मैं उन्हें एक अलग व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लेता हूं और फिर उसके बाद आपकी काउंसलिंग होती है। मैं खुद आपसे पर्सनली बात करता हूं कि यार आपका कौन सा सब्जेक्ट वीक है, कितना ड्यूरेशन आपके पास है, कौन से सब्जेक्ट का आप टारगेट कर रहे हैं। उसके बाद आपकी प्रॉपर काउंसलिंग के बाद आपकी तैयारी स्टार्ट करवा दी जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इस सेशन में ट्वेंटी gate 22 के लिए मेरे पास अभी भी ऑलमोस्ट 80 स्टूडेंट मेरा कोड यूज करके मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में आ चुके हैं और मैं क्या कर रहा हूँ, उन सबको टारगेट दे रहा हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल एक्स स्टूडेंट है, उसका आरसीसी वीक है, मैंने उसे एक तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक का टारगेट दे दिया कि इस पंद्रह तारीख में तुझे इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, इतने लेक्चर देखने हैं और ईएससी के इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो उसके बाद एक टारगेट आ गया। ऑनलाइन लर्निंग को मैंने इतना इफेक्टिव बना दिया है मेहनत कर करके कि हर एक इंडिविजुअल स्टूडेंट पे मैं ध्यान देता हूँ और बहुत ही लिमिटेड स्टूडेंट मैं रखूंगा अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, क्योंकि यार एक सेशन में डेढ़ सौ स्टूडेंट मैक्सिमम मैं गाइड कर सकता हूँ एक as a individual. So guys आप इसमें डिले मत करिए। अगर आप चाहते हैं civil engineering में आप एक्सेल करें, प्रॉपर आपको टाइमिंग के साथ हर चीज़ गाइड की जाए, तो आप ये रेफरल कोड यूज करके अपना सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Clear everyone?
मेरा जो रेफरल कोड है आप औरों को भी रिकमेंड कर सकते हैं, क्योंकि ये जो कोड है ये unacademy हर एक जिन हर जिस एग्जाम की प्रिपरेशन करवाता है उनके लिए वैलिड है। आप अपने फ्रेंड्स को, अपने छोटे भाई को रिकमेंड कर सकते हैं। अगर वो आई I T JEE की प्रिपरेशन कर रहा है तो भी मेरा कोड यूज करने से टेन परसेंट फीस में रिडक्शन हो जाएगी, ठीक है। और देखिए बहुत सारे तरीके से आप पेमेंट कर सकते हैं, बाई पार्ट्स कर सकते हैं, ई एम आई ले सकते हैं। अगर इसमें आपको कोई दिक्कत है, आप unacademy ऐप पे apoorv mittal सर्च कर लीजिए और वहां पर मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं आपको और गाइड कर दूंगा। अगर आप फाइनेंशियली वीक हैं तो मैं आपको और तरीके बता दूंगा कैसे आप unacademy के सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, मैक्सिमम डिस्काउंट आप कैसे पा सकते हैं, ठीक है। ये चीज मैं आपको गाइड कर दूंगा। तो ध्यान है यार, unacademy ऐप पे apoorv mittal सर्च करना है या टेलीग्राम पे आप ए एस एम लाइव या फिर unacademy सर्वेइंग जो मेरे टेलीग्राम चैनल है वहां पर भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। क्लियर एवरीवन? सो गाइज आज का सेशन स्टार्ट करें, ठीक है। सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, आज के क्वेश्चंस लेते हैं और फिर उसके बाद एनालिसिस करते हैं, ठीक है।
ये क्वेश्चन में जो जो चीज गिवन है दोस्तों मैं इसे पहले तो हाईलाइट कर देता हूं। और क्या दिया है दोस्तों, क्वेश्चन में दिया है five day BOD of waste water is 280 milligram per litre. ये दोस्तों दिया हुआ है कि पांच दिन की जो बीओडी है वो 280 मिलीग्राम पर लीटर है, ठीक है। तो जो जो चीज गिवन है मैं एक काम करता हूं, इसे इरेज ही कर देता हूं ताकि कोई डाउट ना हो। और ठीक है दोस्तों, जो चीज गिवन है मैं वो लिख देता हूं, क्या फाइंड आउट करना है। बहुत ही आसान क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है 15 मार्क्स में। तो जो चीज गिवन है दोस्तों वो मैं लिख देता हूं। आई होप आपको ये पूरा दिख रहा होगा, मैं पढ़ देता हूं। The five day BOD of waste water is, तो बीओडी फाइव आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो कहां गया मार्कर, ये रहा। बीओडी फाइव आपको दिया हुआ है। बीओडी फाइव कितना है दोस्तों, 280 मिलीग्राम पर लीटर, ये दोस्तों दिया हुआ है। और दोस्तों क्या दिया हुआ है, the ultimate BOD is reported at, ultimate BOD आपको क्या दिया हुआ है दोस्तों, ultimate बीओडी है 410 मिलीग्राम पर लीटर, ये आपको दोस्तों दिया हुआ है। At what rate the water is being oxidise, तो किस रेट से वाटर ऑक्सीडाइज हो रहा है ये आपको पूछा है। मतलब वाटर ऑक्सीडाइज हो रहा है या फिर आपका ऑर्गेनिक मैटर रिमूव हो रहा है किस रेट से, तो वो आपसे पूछा गया है। तो दोस्तों ये केडी पूछा है, ठीक है, ये रेट कांस्टेंट आपसे पूछा है, डिके रेट कांस्टेंट आप लोगों से केडी पूछा है। तो ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, फटाफट हम इसे सॉल्व कर लेते हैं दोस्तों। हमें पता है कि L is equal to L naught one minus E की पावर माइनस के, के इंटू ये टी, ठीक है दोस्तों। और जब आप क्या करते हो, केडी लिखते हो दोस्तों, तो 10 की आ जाता है, माइनस टेन। अब यहां पर नहीं दिया हुआ है किस रेट से पूछा है बस, तो आप ई की ए की पावर से भी निकाल सकते हो और 10 की पावर से भी निकाल सकते हो। तो ये दोस्तों कितना है, BOD five is equal to BOD ultimate one minus E की power minus K into decay rate constant into time period, ये आपको पूछा है। Five time period BOD five मतलब 5 दिन का अगर पूछा तो यहाँ पे 5 दिन आप लिखेंगे, तो बीओडी फाइव 5 दिन में बीओडी कितनी है दोस्तों, 280 मिलीग्राम पर लीटर, तो इतनी बीओडी सेटिस्फाई हो गई 280 milligram per litre is equal to ultimate BOD दोस्तों कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, 410, 410 मिलीग्राम पर लीटर।
वन माइनस ई की पावर के इंटू टी टी कितना है दोस्तों? पाँच दिन है। तो ये आपको निकालना है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आपको ये चीज सॉल्व करनी है तो क्या आप कैल्सी की मदद से ही करोगे। तो आपने क्या किया, two eighty divide by four hundred ten is equal to one minus E की पावर माइनस के इंटू फाइव, ये आपका हो गया। इसे आप सॉल्व कर लीजिए, two eighty divide by four hundred ten जब आप सॉल्व करेंगे दोस्तों तो कैल्सी से मैं इसे सॉल्व कर देता हूँ और फटाफट इसका आंसर निकाल देता हूँ फ्रेंड्स। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ कि ये जो वैल्यू है दोस्तों, ये वैल्यू सॉल्व कर देता हूँ डायरेक्टली, जीरो, यहाँ पे लिख देता हूँ zero point six eight three हो जाएगा is equal to one minus E की पावर माइनस के इंटू फाइव, ये आ गया दोस्तों। वन इधर लेके आओगे माइनस आ जाएगा तो माइनस से वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ई की power minus K into five, five into K is equal to ये वैल्यू आ जाएगी zero point three one seven. अब दोस्तों ये जो वैल्यू आ गई इसे कैसे सॉल्व करेंगे, taking log on both side. तो ये दोस्तों हो गया ई की power minus five into K is equal to zero point three one seven. दोस्तों जो लोग, जिन लोगों को ये आता है सॉल्यूशन, मुझे पता है आप बोलोगे सर ये क्या बेसिक आप पढ़ा रहे हो, बट ठीक है एग्जामिनेशन में छोटी छोटी चीजें जो कैल्सी से भी निकालनी होती है वो भी कभी कभी हम अटक जाते हैं। तो आप क्या करो यहाँ पर लिख दो taking L N both side, तो लॉग बेस ई आप बोथ साइड ले लीजिए, एल एन और बेस ई है ये, ई की power minus K into five is equal to L N zero point three one seven. तो इसे जब आप सॉल्व करोगे दोस्तों, एक प्रॉपर्टी क्या होती है, एल एन ई की पावर ई दोस्तों क्या होता है, वन होता है, और एल एन एक्स की पावर वाई क्या होता है दोस्तों, वाई एल एन एक्स होता है। तो दोस्तों इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इस पूरी चीज को मैं कैसे लिख सकता हूँ, माइनस फाइव के एल एन ई की power E is equal to L N zero point three one seven. तो यहाँ से दोस्तों के की वैल्यू आ जाएगी, K at base E, K at base E की वैल्यू आ जाएगी दोस्तों zero point two three per day, क्योंकि आपको पता है ये जो रेट कांस्टेंट होता है इसकी जो डायमेंशन होती है पर डे होती है। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा बेस ई, ये आपका बेस ई पर है। और अगर बेस टेन पे निकालते हैं तो दोस्तों के डी लिख लेते और आगे लिखते एट बेस टेन। तो ये आपका दोस्तों पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन है, आप बहुत आसान क्वेश्चन देखिए, विद इन मिनट्स हमने क्या किया, विद इन टू थ्री मिनट्स आपने इसे सॉल्व, क्योंकि मुझे एक्सप्लेन करना था इसलिए मैंने एक एक चीज बहुत एक्सप्लेन करी है, बट दोस्तों ये चीज within two to three minutes answer इसका निकाला जा सकता है। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है सेप्टिक टैंक डिजाइन का। तो मैं एक बार कॉमेंट सेक्शन देख लेता हूं दोस्तों। ये मैं आपको बता देता हूं कि ये वीडियो लेक्चर जो है इसमें कोई भी आपको डाउट हो तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। लाइव चैट चल रहा है तो मैं अपनी तरफ से रिजॉल्व कर दूंगा आपके जो भी डाउट्स हैं। तो फटाफट आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए अगर कोई भी डाउट है तो। अगला क्वेश्चन क्या है, design a septic tank for a small colony. तो ये आपसे क्या पूछा हुआ है, design a septic tank, septic tank अब आपको डिजाइन करना है दोस्तों। ये बारह मार्क्स का क्वेश्चन है SSC JE 2009 का। 2009 का दोस्तों क्वेश्चन है और इसे सॉल्व कर लेते हैं। क्या ये दिया हुआ है, सेप्टिक टैंक के बारे में आपसे पूछा हुआ है।
सेप्टिक टैंक की डिजाइन पूछी हुई है और एक स्मॉल कॉलोनी के लिए जिसमें 300 लोग रहते हैं उसके लिए डिजाइन करना है, 300 लोग उसमें रहते हैं। और सीवेज फ्लो उसमें जो हो रहा है, एवरेज सीवेज फ्लो जो उसमें है 81 लीटर पर हेड, तो ये है दोस्तों 81 लीटर पर हेड। और डिटेंशन टाइम दोस्तों कितना है, 30 घंटे का है, 30 घंटे का। और क्लीनिंग इंटरवल दोस्तों कितना है, cleaning interval is, cleaning interval is 6 month. तो ये गाइडलाइंस आपको दी हुई है, बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चन है दोस्तों। अगर कभी ज्वाइनिंग आ जाती है, जैसे आ, मैं आपको बताऊं कि ये भी एक सिविल इंजीनियर की ये ड्यूटी होती है कि ये इसके भी कई सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं दोस्तों, जैसे जल निगम वगैरह में होते हैं, तो ये डिजाइन करने को कभी-कभी पूछ लेते हैं। तो बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चन है दोस्तों कि आपको डिजाइन करना आना चाहिए। और दोस्तों देख लीजिए बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चन है कि इसमें आपने क्या देखा कि 300 लोग की एक कॉलोनी, उसके लिए आपको सेप्टिक टैंक डिजाइन करना है। मतलब उस जगह पे क्या था कि जो आपके सीवर्स हैं वो नहीं है, तो आपको सीवर्स नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो आपका सीवेज जनरेट हो रहा है उसको डिस्पोज तो करना पड़ेगा कहीं ना कहीं, तो आप सीवर सेप्टिक टैंक डिजाइन कर रहे हो। तो देखो मैं आपको थोड़ी बहुत गाइडलाइंस बता देता हूँ कि सेप्टिक टैंक की थोड़ी बहुत गाइडलाइन बता देता हूँ दोस्तों, आप नोट करके लिख लीजिए, ये सारा नोट करके लिख लीजिए आप। सेप्टिक टैंक के जो डिजाइन पैरामीटर हैं, सेप्टिक टैंक के design parameter, design parameter, design parameters दोस्तों मैं सेप्टिक टैंक के लिख देता हूं यहां पर। और देखो दोस्तों ऐसा होता है कि सेप्टिक टैंक जो होता है एक एन एरोबिक, एन एरोबिक, एन एरोबिक, इसे मैं इरेज कर देता हूं दोस्तों, इसे कंफ्यूज मत होइएगा। Anaerobic suspended growth system होता है, anaerobic suspended growth system, anaerobic suspended growth system मतलब क्या होता है दोस्तों, मैं अभी आपको बता दूंगा कि जो ट्रीटमेंट होता है दोस्तों ऑर्गेनिक मैटर का कैसे दो तरीके से होता है, सस्पेंडेड ग्रोथ सिस्टम और अटैच ग्रोथ सिस्टम। तो मैं अभी नोट के फॉर्म में बाद में लिखा दूंगा। एक सेप्टिक टैंक, ऐसा ही एक रफ सेप्टिक टैंक दोस्तों मैं बना देता हूं। तो ये एक दोस्तों रफ सेप्टिक टैंक मैंने बनाया है, क्योंकि मुझे ये राइटिंग पैड पे लिखना पड़ रहा है तो थोड़ा सा दोस्तों मेरे लिए डिफिकल्ट हो रहा है, क्योंकि मुझे बोर्ड की आदत है, पर ठीक है आप समझ जाइए वो बहुत है। तो ये दोस्तों क्या है, ऊपर स्कम लेयर दिखा दिया मैंने यहाँ पर, ये स्कम लेयर है और यहाँ से गैस आउटलेट होती है और ये हम कलेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि कई सारी गैसें जो उसमें होती हैं मीथेन लिबरेट आउट होती है इसमें, तो मीथेन की कैलोरीफिक वैल्यू होती है, तो इसे हम कलेक्ट कर लेते हैं। और ये दोस्तों यहाँ पर फ्री बोर्ड है, Free board of point तीन मीटर। क्योंकि दोस्तों हम क्या कर रहे हैं, अपने कॉन्सेप्ट को क्वेश्चन से सीख रहे हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं। बट दोस्तों थ्योरी लेक्चर में क्या होता है, हमें ये पता होता है, तो हम यहाँ पर इतना टाइम नहीं लगाते हैं, डायरेक्टली पैरामीटर्स पे आ जाते हैं। दोस्तों इसमें क्या होता है, सेप्टिक टैंक में रॉ सीवेज आपका क्या होता है, फेड होता है। उससे अगर आपने कुछ भी ट्रीटमेंट नहीं किया तो भी आप क्या करते हो, सेप्टिक टैंक में उसका इंटेक कर देते हो। और उसके बाद इफ्लुएंट जो होता है दोस्तों, ये आपका सोक पिट या फिर डिस्पर्जन ट्रेंच पे आ जाता है। इसे हम बोलते हैं दोस्तों सोक पिट या फिर dispersion trench, dispersion trench, soak pit या फिर डिस्पर्जन ट्रेंच। अब इसमें क्या होता है दोस्तों, ये वॉल्यूम we one होता है और नीचे क्या होता है, स्लज एक्यूमुलेट होता चला जाता है, ये we, we to होता है, ये होता है we to, sludge accumulate जहां पर होता है। तो ये आपका क्या हो गया दोस्तों, सेप्टिक टैंक हो गया। आपने रॉ सीवेज फेड किया, रॉ सीवेज में क्या होगा दोस्तों, क्योंकि क्लोज्ड कंटेनर है, फ्री ऑक्सीजन नहीं है, तो क्या होगा, मॉलिक्यूलर बॉन्डेड ऑक्सीजन यहां पर एनारोबिक माइक्रोऑर्गेनिज्म जनरेट होंगे। एनारोबिक माइक्रोऑर्गेनिज्म क्या करेंगे, biodegradable part of organic matter को डिकम्पोज कर देते हैं। बायोलॉजिकल एक्टिविटी होगी इसके अंदर, बायोलॉजिकल एक्टिविटी होती है दोस्तों, इसके अंदर क्या होता है, गैसेस भी बनती हैं, लिक्विड भी बनते हैं और सॉलिड्स भी बनते हैं। सॉलिड्स को आप बॉटम में सेटल हो जाएंगे, वहां से स्क्रैप ऑफ कर सकते हो, क्लीन कर सकते हो। लिक्विड जो जनरेट होता है दोस्तों स्कम लेयर के ऊपर ऊपर आ जाता है और गैसेस जब लिबरेट आउट होती हैं वो उन्हें हम टॉप से रिमूव कर लेते हैं। तो दोस्तों ये तो थोड़ा बहुत मैंने गाइडलाइन आपको बता दी कि सेप्टिक टैंक में क्या होता है, और इसके जो डिजाइन पैरामीटर है थोड़े बहुत वो भी लिख देता हूं कि जनरली जो डिटेंशन टाइम होता है दोस्तों, डिटेंशन टाइम जो होता है दोस्तों सेप्टिक टैंक का, वो 12 से 36 घंटे का होता है, ठीक है। मतलब इतनी देर तक आप सीवेज को उसमें रखते हो। और इसमें जो रेट ऑफ फ्लो होता है दोस्तों, जनरली जो रेट ऑफ फ्लो होता है सेप्टिक टैंक का, क्योंकि क्वेश्चन में तो दिया हुआ है रेट ऑफ फ्लो, बट अगर नहीं दिया होता तो हम क्या मान के चलते हैं, 40 से 70 लीटर पर कैपिटा पर डे, एक दिन में एक बंदा 40 से 70 लीटर इसमें डिस्चार्ज आता है। और rate of accumulation of, rate of accumulation of sludge ये कितना होता है दोस्तों, 30 से 40 लीटर पर कैपिटा पर ईयर। तो मतलब एक साल में जो स्लज एक्यूमुलेट होता है यहाँ बॉटम में, ये कितना हो गया दोस्तों, 30 से 40 लीटर पर कैपिटा पर ईयर, ये होता है दोस्तों। और जनरली जो लेंथ बाय विड्थ का जो रेशियो होता है वो 4 नहीं होता है यहाँ पर दोस्तों, 2 से 3 होता है। हमने जब कल सुबह वाले लेक्चर में, अ, सेडिमेंटेशन टैंक डिजाइन किया था तो लेंथ बाय विड्थ का रेशियो 4 होता है यहाँ पर। और दोस्तों जो डेप्थ होती है जनरली टैंक की वो कितनी होती है, 1 से 1.8 metre. Depth of the tank दोस्तों इतना होता है। और दोस्तों विड्थ, एक कंडीशन ये है कि विड्थ जो है आपकी 0.9 मीटर से हमेशा बड़ी ही होनी चाहिए, ठीक है, इससे छोटी नहीं होनी चाहिए। एक ये गाइडलाइन हो गई। और क्लीनिंग पीरियड जो होता है दोस्तों वो 6 से 12 महीने होता है।
क्लीनिंग पीरियड जनरली जो होता है, हम क्या करते हैं, छह महीने या फिर एक साल में इसे क्लीन कर देते हैं। तो जो नीचे स्लज एक्यूमुलेट हो गया, सॉलिड्स जो एक्यूमुलेट हो गए, उन्हें रिमूव कर देते हैं। तो ये आपका क्या हो गया दोस्तों, ये पूरा टैंक हो गया। अब दोस्तों जो we one design होता है, we one volume जो टैंक का होता है वो ये वाला, जहां पर बायोलॉजिकल एक्टिविटी होती है दोस्तों, इसमें हम क्या करते हैं, डिजाइन डिस्चार्ज को मल्टीप्लाई कर देते हैं। Design discharge is multiplied by detention period, detention period, detention की स्पेलिंग आप देख लीजिएगा दोस्तों, मैंने जल्दबाजी में लिख दिया है। We to जो होता है दोस्तों कि वॉल्यूम कितना स्लज का एक्यूमुलेट हुआ, rate of, rate of accumulation of sludge into cleaning period, into cleaning period. तो ये we one we to के फॉर्मूले होते हैं वॉल्यूम डिजाइन करने के। तो दोस्तों ये गाइडलाइंस आपको, और ये जनरल कॉमन सेंस से आप पढ़ भी सकते हो। We one क्या है दोस्तों, जहां पर डिस्चार्ज आ रहा होगा, कितनी देर डिस्चार्ज रुकेगा उतना वॉल्यूम होना चाहिए। We to क्या है, किस रेट से वो स्लज एक्यूमुलेट हो रहा है दोस्तों, और कितने टाइम बाद आप क्लीनिंग करोगे उसके हिसाब से डिपेंड होता है। तो ये गाइडलाइन मैंने लिख दी। अब क्वेश्चन में दोस्तों क्या दिया हुआ है, एक बार क्वेश्चन हम देख लेते हैं, और क्वेश्चन में जो डिजाइन है उन वैल्यूज को हम फटाफट लिख देते हैं यहाँ पर। तो पॉपुलेशन दोस्तों कितनी है, मैं इसको डिवाइड कर देता हूं इस पेज को। तो पॉपुलेशन दोस्तों कितनी है, तीन सौ है। तीन सौ लोगों के लिए आपको क्या करना है, ये सेट, सेट, सेप्टिक टैंक डिजाइन करना है। और एक बंदा कितना सीवेज क्या कहते हैं दोस्तों उसमें आ रहा है, एवरेज जो उसमें है, एवरेज डेली क्या कहते हैं सीवेज जो है पर कैपिटा, ये क्वेश्चन में दोस्तों तीस दी हुई है शायद, हाँ eighty one, eighty one litre per capita per day. एक दिन में दोस्तों एक बन, एक पर कैपिटा इक्यासी लीटर डिस्चार्ज उसमें आ रहा है। तो तीन सौ लोग कितना करेंगे, तो आपका जो टोटल डिस्चार्ज है वो कितना हो जाएगा दोस्तों, average daily, average daily, average daily जो इसमें है सीवेज फ्लो कितना हो जाएगा दोस्तों, तीन सौ, ये पर पर्सन है, ठीक है, तीन सौ बंदे इंटू इक्यासी लीटर पर कैपिटा पर डे। तो मतलब ये जो आंसर आ गया दोस्तों तीन सौ इंटू इक्यासी, ये आ जाएगा two four three double zero litre per day. इतना डिस्चार्ज एक दिन में दोस्तों, इतना डिस्चार्ज उसमें सीवेज में, सीवर्स में जाएगा, ठीक है। तो लीटर पर डे, ठीक है, और अगर आप मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे तो थाउजेंड से डिवाइड कर दीजिए। तो जब अगर आप इसे थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो एक दो तीन, ट्वेंटी फोर पॉइंट तीन मीटर क्यूब पर डे, मतलब इतने वॉल्यूम का दोस्तों डिस्चार्ज जा रहा है। अब यहां पर दोस्तों क्या दिया हुआ है, डिटेंशन पीरियड दिया हुआ है। वॉल्यूम ऑफ टैंक अगर आपको डिजाइन करना है, वॉल्यूम ऑफ टैंक, That is V one. V one अगर आपको डिजाइन करना है तो ये जो डिस्चार्ज है, एवरेज डिस्चार्ज जो इसमें है इनटू डिटेंशन पीरियड से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। डिटेंशन पीरियड कितना है दोस्तों, 24.3 metre cube per day. Detention period दोस्तों कितना है यहाँ पर, अ, ये आपको दिया हुआ है, ये आपको दिया हुआ है फ्रेंड्स, डिटेंशन पीरियड दोस्तों 30 घंटे का है, 30 घंटे, 30 आवर्स। तो यहाँ से आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, कहीं ना कहीं इसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। अ, 24.3 मीटर क्यूब पर डे है तो इसे पहले तो आपको डिवाइड करना पड़ेगा 24 से। रीजन क्या है 24 से डिवाइड करने का दोस्तों, ये मीटर क्यूब पर डे है, ये आवर है। आवर को डे में कन्वर्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, 24 से डिवाइड करना पड़ेगा। ये आपने जब डिवाइड किया तो ये डे में कन्वर्ट हो गया, ये डे में कन्वर्ट हो गया, और ये जो आंसर आएगा दोस्तों फिर मीटर क्यूब में आ जाएगा। तो इसका जो आंसर है दोस्तों ये मैं सॉल्व कर देता हूँ, 30.37 आ गया, 30.37 मीटर क्यूब। तो volume of tank V one आपको पता चल गया। अब we to निकालना है आपको फ्रेंड्स, we to निकाल लीजिए। We to कैसे निकलेगा, we to अगर आपको निकालना है दोस्तों, जहाँ पर आपका स्लज एक्यूमुलेट हो रहा है, किस रेट से स्लज एक्यूमुलेट हो रहा है, rate of accumulation of sludge, rate of accumulation of sludge into दोस्तों ये क्या चीज है, क्लीनिंग पीरियड, क्लीनिंग पीरियड। तो दोस्तों rate of accumulation of sludge मैं बता देता हूं, यहाँ पर, अ, नहीं दिया हुआ है तो आप अज्यूम कर लीजिए। देखिए गाइडलाइंस मैंने यहाँ पर क्या ली हुई है, किस रेट से एक्यूमुलेशन होता है, 30 से 40 लीटर पर कैपिटा पर ईयर। तो मैं एक काम करता हूँ, 30 ले लेता हूँ, 30 लीटर पर कैपिटा पर ईयर इतना, अ, स्लज एक्यूमुलेट हो रहा है। तो दोस्तों ये मैं ले लेता हूँ 30 लीटर पर कैपिटा पर ईयर। और दोस्तों क्लीनिंग पीरियड दोस्तों कितना दिया हुआ है, अ, 6 महीने दिया हुआ है, 6 महीने मतलब आधा साल, हाफ ईयर। तो दोस्तों यहाँ से जो आपके पास आ जाएगा, और दोस्तों ये तो एक बंदे का है, और कितने लोगों के लिए आपको डिजाइन करना है, 300 लोगों के लिए, तो ये प-, पर्सन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये ईयर से ईयर कट गया। और दोस्तों कैपिटा ये है, मतलब कितने बंदे हैं, 300 बंदे, ये पर्सन हैं 300 पर्सन, इससे आपने मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ से वॉल्यूम 2 आ जाएगा, we to आ जाएगा लीटर में, डिवाइड बाई 1000 करेंगे दोस्तों मीटर क्यूब में आ जाएगा। तो इसको आप, मैं आंसर लिख देता हूँ यहाँ पर, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो तीस इंटू तीन सौ divide by half divide by, आप क्या करो यहाँ पर डिवाइड बाई 1000 कर दो, to convert this litre into metre cube, क्योंकि दोस्तों एक मीटर क्यूब में कितने लीटर, एक लीटर में कितने मीटर क्यूब होता है, 10 की पावर माइनस थ्री। तो यहाँ पर क्या किया दोस्तों, 10 की पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई किया, ये जो लीटर है किसमें कन्वर्ट हो गया, ये मीटर क्यूब में कन्वर्ट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जब आप सॉल्व करेंगे तो इसे जब सॉल्व करेंगे दोस्तों ये आ जाएगा 4.5 मीटर क्यूब। तो टोटल वॉल्यूम कितना हो जाएगा, total volume of, total volume of septic tank, तो साढ़े चार मीटर ये हो गया दोस्तों, तीस पॉइंट तीन सात ये हो गया, thirty point three seven plus four point five. तो दोस्तों टोटल जो वॉल्यूम आ गया इसे आप ऐड कर लीजिए, thirty four point eight seven लिख लेता हूँ दोस्तों, eight seven metre cube volume of the tank आपका आ गया। तो इतना वॉल्यूम का टैंक आपको डिजाइन करना है। अब दोस्तों क्या चीज़ है, लेंथ और विड्थ के बारे में भी नहीं दिया तो अज्यूम कर लेते हैं दोस्तों, अज्यूम पहले तो डेप्थ अज्यूम कर लेते हैं। डेप्थ हम मान लेते हैं दोस्तों डेढ़ मीटर, क्योंकि दोस्तों एज पर गाइडलाइन डेप्थ किस रेंज में होनी चाहिए, देखिए फटाफट, एज पर गाइडलाइन डेप्थ आपकी होनी चाहिए एक से वन पॉइंट एट मीटर। मैंने डेढ़ मीटर ले ली, बिल्कुल सही है। डेढ़ मीटर अगर मैंने डेप्थ ली है दोस्तों तो आपका प्लान एरिया, प्लान एरिया ये क्या कितना हो जाएगा, volume divide by depth, volume divide by depth. मान लीजिए ये कोई एक टैंक है, ये आपने ऐसा टैंक डिजाइन किया, ये उसकी लेंथ है, ये उसकी डेप्थ है, और ये दोस्तों पीछे की तरफ उसकी क्या है, उसकी विड्थ है। तो ये प्लान एरिया क्या होता है दोस्तों, प्लान एरिया ऊपर से जो आप देखते हो, ठीक है, तो ये प्लान एरिया आपको ऊपर से दिखेगा। तो प्लान एरिया क्या होता है दोस्तों, एल इंटू बी, ठीक है, L into B into H. तो वॉल्यूम ऑफ द टैंक क्या होगा, L into B into H होगा, तो प्लान एरिया आपको पता चल जाएगा। तो प्लान एरिया अगर एल इंटू बी चाहिए दोस्तों तो वॉल्यूम आपका कितना आया, अभी हमने देखा था, volume of the tank is thirty four point eight seven, thirty four point eight seven, और जो डेप्थ है दोस्तों वो कितनी है, वन पॉइंट फाइव है। तो एल इंटू बी का रेशियो कितना आ जाएगा, और हम क्या कर सकते हैं, अज्यूम कर सकते हैं, assume L by B ratio दोस्तों हम कितना ले लेते हैं, कुछ भी ले सकते हैं, टू से थ्री के बीच में लेना है। तो दोस्तों मैं एक काम करता हूँ, ये थ्री ये ले लेता हूँ, टू ले लेता हूँ दोस्तों, एल इंटू बी का जो रेशियो है ये टू ले लेता हूँ। तो एल को दोस्तों मैं क्या लिख सकता हूँ, टू बी लिख सकता हूँ। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, two B into B is equal to thirty four point eight seven divide by one point five. तो बी आ जाएगा दोस्तों, width of the tank will be three point four one, और दोस्तों लेंथ ऑफ द टैंक कितना आ जाएगा, two into three point four one, तो लेंथ आ जाएगा दोस्तों six point eight two metre, छह पॉइंट एट टू मीटर का लेंथ होना चाहिए, थ्री पॉइंट फोर वन मीटर की विड्थ होनी चाहिए, और डेप्थ दोस्तों वन पॉइंट फाइव आपने ली हुई है। और यहां पर दोस्तों एक चीज ले लेते हैं, take free board, take free board of point तीन मीटर। तो टोटल डेप्थ कितनी हो जाएगी दोस्तों, total depth including free board is one point five plus zero point three, that is one point eight metre. तो डायमेंशन क्या हो जाएंगे दोस्तों सेप्टिक टैंक के, dimension of septic tank is equal to length into width into depth. तो लेंथ दोस्तों कितनी है, लेंथ है आपकी दोस्तों, अ, सिक्स पॉइंट एट टू मीटर, मैं मान लेता हूँ सात मीटर इसे, तो इसको राउंड ऑफ करके यहाँ पर देखो 3.4 आ गया दोस्तों, इसे साढ़े तीन मीटर ले लेते हैं, 6.82, या आप ऐसे ही ले लो, क्योंकि देखो कंस्ट्रक्शन जब हम करते हैं दोस्तों हम क्या करते हैं, ये मेजरमेंट दे दिया, अब वो कंस्ट्रक्शन होगा। तो लेंथ दोस्तों हमने अभी कितनी निकाली थी, मैं एक बार फिर से देख, 6.82, तो 6.82 into three point four one into depth है 1.8 मीटर। तो अज्यूम क्या कर सकते हैं हम, तो अज्यूम डायमेंशन या construct construct a septic tank for colony of 300 person. और अगर आप ये आंसर लिखते हो तो भी सही हो, अगर आप ये आंसर लिखते हो 6.2 को दोस्तों 7 ले लिया, 3.45 को 3.5 ले लिया और ये 1 पॉइंट। तो हमने क्या किया दोस्तों, बड़ा टैंक बनाया है थोड़ा ताकि आप सेफर साइड रहें। तो ये आंसर भी आपका करेक्ट है। तो यहां पर अगर मैं आपको बताऊं, अगर आप आंसर ये भी लिखते हो, क्योंकि डिजाइन का क्वेश्चन है दोस्तों, डिजाइन का क्वेश्चन अगर आप ये डायमेंशन भी लेके डिजाइन करते हो तो भी आप गलत नहीं हो। बट हम क्या करते हैं दोस्तों, राउंड ऑफ कर लेते हैं इंटू मल्टीपल ऑफ 0.5, ताकि क्या हो, कंस्ट्रक्शन करने में आसानी रहे दोस्तों, ठीक है, मेजरमेंट लेने में आसानी रहे। तो ये हमारा फाइनल आ गया। देख लेते हो दोस्तों ये कितने मार्क्स का क्वेश्चन था। ये दोस्तों जो क्वेश्चन है ये है आपका दोस्तों 12 मार्क्स का। तो अगर आपको ये पैरामीटर्स याद हैं, अब आप नोट में ये पैरामीटर लिख लीजिए ताकि ये पूरी चीज सॉल्व हो जाए। I hope आपको दोस्तों ये चीजें समझ में आई होंगी। एक लास्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं, क्योंकि आज हमें को, हमें 3 क्वेश्चन करने हैं। ये थर्ड क्वेश्चन है, ये थर्ड क्वेश्चन है दोस्तों, मैं इसे फटाफट आपको सॉल्व करा देता हूं। ये 18 मार्क्स का क्वेश्चन है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं इसमें पूरी कहानी लिखनी है आपको। पूछा है वो सारे मेथड बताइए जो वाटर प्योरीफाई करने के लिए होते हैं और, अ, कंज्यूमर से, कंज्यूमर को जब सप्लाई होता है उससे पहले क्या-क्या प्रोसेस किए जाते हैं। तो मैं दोस्तों यहां पर जल्दी-जल्दी आपको लिखा देता हूं ताकि आप नोट के फॉर्म में लिख लीजिए, और कीवर्ड्स भी अगर आपको याद रहेंगे तो आप आसानी से इसका आंसर लिख सकते हैं। तो दोस्तों क्या होता है, सबसे पहले हम स्क्रीन से पास कराते हैं, स्क्रीनिंग होती है। स्क्रीनिंग में दोस्तों हम क्या प्रेफर करते हैं, हम क्या दोस्त हमको कोर्स स्क्रीन प्रेफर करते हैं, कोर्स स्क्रीन, हम फाइन स्क्रीन प्रेफर नहीं करते हैं। स्क्रीनिंग के बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, एरेशन करते हैं ट्रीटमेंट में। एरेशन के बाद दोस्तों हम लोग क्या करते हैं, एरेशन के बाद दोस्तों हम लोग सेडिमेंटेशन करते हैं, सेडिमेंटेशन। और अगर सेडिमेंटेशन सक्सेसफुल नहीं होता है तो coagulated, coagulated aided, coagulation aided, coagulation aided sedimentation, coagulation flocculation करते हैं। उसके बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन करते हैं, फिल्टर से पास कराते हैं, फिल्टरेशन। फिल्ट्रेशन के बाद दोस्तों हम क्या करते हैं कि पानी में देखते हैं कहीं एक्सेस सॉल्ट तो नहीं है, एक्सेस हार्डनेस तो नहीं है, ठीक है, तो हार्डनेस रिमूव करते हैं, वाटर सॉफ्टनिंग। वाटर सॉफ्टनिंग के बाद दोस्तों हम देखते हैं कहीं एक्सेस सॉल्ट तो नहीं है, डीसेलिनाइजेशन, डीसेलाई, डीसेली, डीसेलिनेशन, डीसेलिनेशन का देखते हैं दोस्तों एक्सेस फ्लोरीन तो नहीं है, डीफ्लोरिडेशन, डीफ्लोरिडेशन। और लास्ट में दोस्तों हम क्या करते हैं, last treatment is disinfection, disinfection.
इन्फेक्शन। ठीक है दोस्तों, तो ये चीजें इनके लिए कीवर्ड बता देता हूं दोस्तों। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं फ्रेंड्स, स्क्रीन से पास कराते हैं। स्क्रीनिंग में दोस्तों हम क्या करते हैं, स्क्रीनिंग में हम कोर्स पार्टिकल जो होते हैं, बड़े बड़े particle, stone, pebbles, coarse particle, water मतलब जो लकड़ी के गट्ठे होते हैं, वुडन लॉग, कोर्स पार्टिकल, इन सबको हटाते हैं। एरेशन में दोस्तों हम क्या करते हैं, एरेशन में अनडिजायरेबल गैसेस हम हटाते हैं, जैसे एच टू एस हटा देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड हटा देते हैं, ठीक है, फिनॉल हटा देते हैं। फिनॉल क्यों हटाते हैं? फिनॉल क्या करता है दोस्तों, पानी के साथ क्लोरीन के साथ रिएक्ट करके ऐसे कंपाउंड देता है जिसमें टेस्ट एंड ओडर आता है, कार्सिनोजेनिक मटेरियल देता है, तो फिनॉल, ह्यूमिक एसिड भी हम रिमूव कर देते हैं। आयरन के compounds F E two plus, F E three plus, और दोस्तों क्या चीज, मैंगनीज के compound M N two plus, इन्हें भी रिमूव कर देते हैं। वाई? क्योंकि आयरन और मैंगनीज के कंपाउंड कलर इंपार्ट करते हैं। एरेशन के बाद दोस्तों हमने क्या किया, सेडिमेंटेशन, तो कोर्स इनऑर्गेनिक पार्टिकल यहां पर हटाते हैं। सेडिमेंटेशन में कोर्स इनऑर्गेनिक पार्टिकल हटाते हैं। कोर्स इनऑर्गेनिक पार्टिकल जैसे सैंड, ग्रेवल, सिल्ट, ये सब हट गया आपका। कोगुलेशन एडेड सेडिमेंटेशन में हम कोगुलेंट्स डालते हैं ताकि और छोटे पार्टिकल भी रिमूव हो सके। फिल्ट्रेशन में दोस्तों क्या करते हैं, फिल्ट्रेशन में फिल्ट्रेशन क्या करता है दोस्तों, fine suspended particle, fine suspended particle हटा देता है। और दोस्तों क्या चीज हटती है, फाइन ऑर्गेनिक मैटर आपका हट जाते हैं, ठीक है, ये सारी चीजें, कलर, ठीक है, टेस्ट, कलर, ये सब भी फिल्ट्रेशन से हट जाता है। फिल्ट्रेशन के बाद दोस्तों हमने क्या किया, सॉफ्टनिंग करी, वाटर सॉफ्टनिंग। वाटर सॉफ्टनिंग में हम क्या करते हैं, वाटर सॉफ्टनिंग में हम क्या करते हैं दोस्तों, पानी में हार्डनेस, जो एक्सेस हार्डनेस होती है उसे रिमूव करते हैं by zeolite process, zeolite process, ठीक है, lime soda process, lime soda process. तो ये वाटर सॉफ्टनिंग हो गया। उसके बाद दोस्तों क्या होता है, डीसेलिनाइजेशन होता है, डीसेलिनेशन, डीसेलिनेशन होता है। आप क्या करते हो, एक्सेस सॉल्ट हटाते हो, एक्सेस सॉल्ट हटाते हो, ठीक है, एक्सेस सॉल्ट हटाते हो दोस्तों रिवर्स ऑस्मोसिस से, रिवर्स ऑस्मोसिस, रिवर्स ऑस्मोसिस से आप हटाते हो, फ्रीजिंग करके हटाते हो, फ्रीजिंग करते हो या फिर बॉइलिंग करते हो, ठीक है। डीफ्लोरिडेशन दोस्तों, डीफ्लोरिडेशन में क्या होता है, एक्सेस फ्लोरीन हम हटाते हैं, एक्सेस, क्योंकि दोस्तों क्या आपको पता है, अगर फ्लोरीन दोस्तों, फ्लोरीन अगर 1.5 पीपीएम से कॉन्सेंट्रेशन 1. पीपीएम बड़ा हो गया दोस्तों, क्या होता है? डीकलरेशन ऑफ टीथ होता है। और अगर यही फ्लोरीन पांच पीपीएम, पांच मिलीग्राम पर लीटर से ज्यादा हो जाता है दोस्तों, आ, क्या होता है, आ, आपका मोल्टिंग ऑफ टीथ, दांत गलने लग जाते हैं। तो फ्लोरीन भी एक्सेस क्वांटिटी में नहीं होना चाहिए, तो हम एक्सेस फ्लोरीन को हटाते हैं। और ये जो टेक्निक होती है दोस्तों, नालगोंडा टेक्निक होती है। नालगोंडा टेक्निक से हम क्या करते हैं, फ्लोरीन की एक्सेस क्वांटिटी को हटाते हैं। उसके बाद लास्ट क्या हो गया दोस्तों, डिसइंफेक्शन। डिसइंफेक्शन में हम क्या करते हैं दोस्तों, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कि ये पहला क्वेश्चन है। और ये दोस्तों मैं हाईलाइट कर देता हूं, जो भी चीज गिवन है मैं यहां पर लिख देता हूं, जो जो चीज गिवन है दोस्तों। एक तो ये ssc je का 15 मार्क्स का क्वेश्चन है, 2017 में आया था दोस्तों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन के ऊपर है। मैं जो जो चीज गिवन है दोस्तों वो लिख देता हूं और इसको क्वेश्चन को एनालाइज करते हैं। तो बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, मुझे बहुत खुशी होती है दोस्तों कि मैं जब अपना टाइम निकाल के यहाँ पर आपको पढ़ाता हूँ दोस्तों, आप बहुत प्यार देते हैं, बहुत सम्मान देते हैं और बहुत अच्छी तरीके से मुझे लगता है कि आप पढ़ रहे होंगे। तो दोस्तों ध्यान रखें, ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन है और हम देखिए दोस्तों with in ten to twenty fifteen minutes इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। अगर आपने स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन नहीं देखी तो मैं आपको बताता हूँ स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन क्या है। देखिए दोस्तों क्या दिया हुआ है कि आपने एक रिवर वाटर है, इसका मैं फ्लो चार्ट बना देता हूं कि क्या कंडीशन है। जैसे मान लीजिए ये एक रिवर स्ट्रीम है, ये क्रॉस सेक्शन मैंने बनाया है, क्रॉस सेक्शन, क्रॉस सेक्शन आपने बनाया, ये रिवर है और इस रिवर में आपने क्या किया दोस्तों, वेस्ट वाटर आके डंप कर दिया। तो आपने वेस्ट वाटर क्या किया है friends, waste water, waste water आपने रिवर में क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। अब सारी चीजें आपको गिवन है दोस्तों। क्या गिवन है कि स्ट्रीम वाटर जो है, रिवर वाटर या फिर स्ट्रीम, ये क्रॉस सेक्शन किसका है दोस्तों, स्ट्रीम वाटर का। मान लेते हैं कोई एक रिवर स्ट्रीम है, स्ट्रीम वाटर, इसमें आपने क्या किया, वेस्ट वाटर डंप कर दिया, वेस्ट वाटर डंप कर दिया। अब चीजें आपको कुछ डेटा गिवन है और आपको क्या बोला है कि दो दिन के बाद डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन मिक्सचर की कितनी होगी। जब आपने देखो मिक्स किया है तो वेस्ट वाटर, अब देखो जो जो चीज गिवन है दोस्तों, फ्लो, स्ट्रीम वाटर का फ्लो क्या है दोस्तों, 22 मीटर क्यूब पर सेकेंड। तो डिस्चार्ज जो इस स्ट्रीम में जा रहा है दोस्तों, स्ट्रीम वाटर, मैं यहां पर लिख देता हूं स्ट्रीम वाटर, और दोस्तों क्या चीज गिवन है, और आपको वेस्ट वाटर का डेटा गिवन है, वेस्ट वाटर। तो स्ट्रीम में जो डिस्चार्ज जा रहा है दोस्तों वो कितना जा रहा है, 22 metre cube per second, 22 metre cube per second. और दोस्तों जो वेस्ट वाटर का जो डिस्चार्ज है उसका, ये जो डिस्चार्ज यहां से जो डिस्चार्ज आ रहा है वो है दोस्तों three metre cube per second, three metre cube per second. तो ये आपने देख लिया। अब दोस्तों डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन आपको दिया हुआ है स्ट्रीम का, डीओ ऑफ दिस स्ट्रीम दोस्तों दिया हुआ है 10 मिलीग्राम पर लीटर, 10 मिलीग्राम पर लीटर।
और उसके बाद दोस्तों वेस्ट वाटर का जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो ज़ीरो है, ज़ीरो मिलीग्राम पर लीटर। अब डिजॉल्व ऑक्सीजन ही नहीं है दोस्तों वेस्ट वाटर में, तो बायोलॉजिकल एक्टिविटी कैसे होगी, कैसे ऑर्गेनिक मैटर आपका रिमूव होगा आपके सिस्टम में से? तो आप क्या करते हैं, it is one of the method to dispose our waste, waste water. तो दो तीन मेथड होते हैं दोस्तों, आप रिवर में डिस्पोज कर सकते हो, लेक में डिस्पोज कर सकते हो, सी में डिस्पोज कर सकते हो। तो ये आपका क्या चीज है, disposal of waste water in river का केस है। Disposal of waste water, disposal of waste water in river, तो इसका केस है दोस्तों ये disposal of waste water in river का केस है। तो स्ट्रीम वाटर है, वेस्ट वाटर आपको ये डेटा दिया हुआ है, और डेटा क्या दिया हुआ है दोस्तों, बीओडी भी दिया हुआ है दोस्तों। स्ट्रीम वाटर की बीओडी दी हुई है, वेस्ट वाटर की बीओडी दी हुई है। तो बीओडी ऑफ स्ट्रीम वाटर आपको दी हुई है और आपको बीओडी इसकी भी दी हुई है, बीओडी ऑफ वेस्ट वाटर। तो ये देख लेते हैं दोस्तों, थ्री है ये, थ्री मिलीग्राम पर लीटर और ये 190 मिलीग्राम पर लीटर, ठीक है। तो कल देखो दोस्तों मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखाया था कि जब भी आप कभी दो मिक्सचर बनाते हो तो मिक्सचर का जो डिजॉल्व ऑक्सीजन होता है, तो डीओ ऑफ मिक्स का जो मैंने कल फॉर्मूला बनाया था दोस्तों वो क्या बना दिया था, तो <clears throat> ये दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आपने क्या किया था, dissolved oxygen of first into volume of first plus dissolved oxygen of second into volume of second upon volume of one plus volume of two. ये आपको मैंने बताया था। वन आप यहां पर क्या हो जाएगा, स्ट्रीम हो जाएगा, और टू क्या हो जाएगा दोस्तों, वेस्ट वाटर हो जाएगा। तो ये चीज हो गया दोस्तों। अब आप क्या करो, यहां पर वन टाइम से वन बाई टी से दोस्तों टाइम से डिवाइड कर दीजिए, वन बाई टी से डिवाइड कर दीजिए, इसे भी वन बाई टी से डिवाइड कर दीजिए। तो दोस्तों ये जो फॉर्मूला है किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, डीओ ऑफ मिक्सचर का जो फॉर्मूला है ये दोस्तों क्या हो जाएगा, डीओ ऑफ स्ट्रीम या river water into V one upon T, ये हो जाएगा volume of river water upon time plus DO of waste water into volume of या waste water upon time upon दोस्तों क्या हो जाएगा वी वन बाई टी या plus V two by T. तो मेरा कहने का मतलब है आप चाहे वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करिए चाहे डिस्चार्ज से। अब ये वॉल्यूम डिवाइड बाई टाइम क्या होता है दोस्तों, डिस्चार्ज होता है। तो ये जो डीओ मिक्स का जो फॉर्मूला है दोस्तों, डीओ मिक्स का जो फॉर्मूला है वो क्या बन जाएगा, DO of stream into discharge of stream plus DO of waste water into discharge of waste water upon discharge of stream plus discharge of waste water. तो आपने क्या किया दोस्तों, जैसे ही आपने रिवर में अपना वेस्ट वाटर मिक्स किया तो उस मिक्सचर की डिजॉल्व ऑक्सीजन कितनी हो जाएगी, उसका ये फॉर्मूला हो जाएगा। और इसी तरीके से दो दो आप बीओडी मिक्सचर का भी फॉर्मूला निकाल सकते हैं। बीओडी मिक्स का जो फॉर्मूला है तो जो आप, क्योंकि देखिए दोस्तों वेस्ट वाटर की जो बीओडी है वो तीन मिलीग्राम पर लीटर है, और दोस्तों जो ये आपके रिवर स्ट्रीम है, जो वेस्ट वाटर की बीओडी है वो दोस्तों 190 मिलीग्राम पर लीटर है, और दोस्तों जो रिवर वाटर की जो बीओडी है वो 3 मिलीग्राम पर लीटर है। तो जब आपने मिक्सचर बना दिया उस इंस्टेंट पे, जैसे ही आपने ये रिवर स्ट्रीम में ये अपनी बीओडी, ये वेस्ट वाटर मिलाई, तो जहाँ पर मिलाई है उस इंस्टेंट पे दोस्तों क्या आपकी बीओडी मिक्सचर हो जाएगा, उसका ये फॉर्मूला है BOD mix is equal to BOD of stream या river stream into discharge of stream plus BOD of waste water into discharge of waste water upon discharge का summation, discharge of stream plus discharge of waste water. तो ये दोस्तों दो फॉर्मूले आपके हो गए। पहले तो आपने ये निकाल लिया, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपसे क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा हुआ है, क्वेश्चन में आपसे ये पूछा हुआ है कि जब आपने ये चीज मिलाई है तो मुझे बता रहा है कि जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन दो दिन के बाद आपका डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन क्या हो जाएगा वो आपसे पूछा है। तो इसके लिए दोस्तों स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन हमें यूज करनी पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं डीऑक्सीडेशन कांस्टेंट आपको दिया हुआ है और रीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट आपको दिया हुआ है। और क्या क्या चीज गिवन है दोस्तों, इसके अलावा आपका जो गिवन है ये दिया हुआ है दोस्तों डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट के डी आपको दिया हुआ है। के डी की वैल्यू जो है दोस्तों वो है zero point one one per day, zero point one one per day. और दोस्तों रीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट क्या दिया हुआ है, reoxygenation constant is zero point three three per day, zero point three three per day. ये दोस्तों आपको गिवन है। अब आगे देखते हैं दोस्तों कि जैसे ये चीज आपको दे दी गई है, डीऑक्सीडेशन कांस्टेंट भी आपको दे दिया गया है और रीऑक्सीडेशन कांस्टेंट भी दे दिया गया है। तो according to Streeter Philip equation, according to Streeter S T R double E, ये दोस्तों S T R double E T E R Philp F P H E L P S, Streeter Phillips equation, ये दोस्तों मैं यहां पर लिख देता हूं स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन जो है। तो ये जो D O at any time T, तो ये जो डेफिशिएंसी आएगी दोस्तों वो कितनी आएगी, deficiency in dissolved oxygen after time T, इसका जो फॉर्मूला है दोस्तों K D into L upon K R minus K D, और ब्रैकेट में दोस्तों क्या चीज है, टेन की power minus K D into T minus ten की power minus K R into T. एक तो ये दोस्तों फॉर्मूला हो गया, plus DO of mixture, DO of mixture into ten की power minus K R into T. तो ये दोस्तों स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन है, इस इक्वेशन से इसका आंसर निकल जाएगा। तो इसको आपको दोस्तों सॉल्व करना है। तो <coughs> यहाँ पर हम दोस्तों क्या निकाल लेते हैं, ये स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन है। इस इक्वेशन में दोस्तों क्या क्या पैरामीटर है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो इस इक्वेशन में दोस्तों आपने जो लिखा है DO at any time T, तो ये क्या होता है, deficiency, deficiency in dissolved oxygen, deficiency in dissolved oxygen at any time T, at any time T, DOT का ये फॉर्मूला है। और दोस्तों क्या क्या चीज दोस्तों इसमें है आप देख लीजिए, केडी आपका डीऑक्सीडेशन कांस्टेंट है, केआर आपका रीऑक्सीडेशन कांस्टेंट है, टी मतलब कितने दिनों के बाद आपने देखा कि मिक्सचर में डेफिशिएंसी कितनी होगी, डीओ। उसके बाद दोस्तों क्या चीज है, ये डीओ जो है यहां पर जो इसमें DO into ten के minus K R into T जो लिखा है, ये जो है दोस्तों यहां पर मैं लिख देता हूं K R is deoxygenation constant, deoxygenation constant, और के आर क्या है दोस्तों, reoxygenation constant, reoxygenation, reoxygenation constant. और दोस्तों इसमें क्या चीज दी हुई है, एल दिया हुआ है ultimate BOD, ultimate BOD of mixture, L दोस्तों इसमें ultimate बीओडी ऑफ मिक्सचर है। तो ये आप देख लीजिए दोस्तों, एल क्या है यहाँ पर, ultimate बीओडी ऑफ मिक्सचर। और दोस्तों यहाँ पर डीओ दिया हुआ है, डीओ क्या है दोस्तों, ये डीओ ऑफ द मिक्सचर है। तो ये मैं निकाल लेता हूं दोस्तों, डीओ क्या है, initial deficiency, initial deficiency of, uh, initial deficiency of oxygen in mixture in milligram per litre. तो ये दोस्तों ये चीज आ गई। और ultimate बीओडी जो है ये भी दोस्तों क्या है, ऑफ मिक्सचर मिलीग्राम पर लीटर में है। तो ये सारे पैरामीटर्स हैं। अब हमें ये निकालना है, हम फटाफट क्या करेंगे, ये दोस्तों निकाल लेंगे। तो at T is equal to zero पे मैं दोस्तों देख लेता हूं, at T is equal to zero में जब आपने क्या किया, स्ट्रीम में आपने क्या किया, वेस्ट वाटर मिक्स कर दिया, वेस्ट वाटर मिक्स कर दिया, उस टाइम पे डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन ऑफ मिक्सचर कितना हो जाएगा, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन ऑफ मिक्सचर जो हो जाएगा, अभी मैंने फॉर्मूला लिखा है दोस्तों, ये देखिए फॉर्मूला, तो DO of stream into discharge of stream plus DO of waste water into discharge of waste water upon discharge of the stream plus discharge of the waste water. तो यहां से दोस्तों मैं निकाल लेता हूं फटाफट। तो दोस्तों यहां पर जो वैल्यू ली हुई है तो डिस्चार्ज 22 और 3 है और 10 और 0, 22 और 3, 10 और 0। तो ये दोस्तों क्या हो जाएगा, 22 इंटू तीन प्लस दस इंटू जीरो अपॉन डिस्चार्ज को हम क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, 22 और 3 और 10 और 0, तो 22 और 3 आप ऐड कर दीजिए, ये डिस्चार्ज है दोस्तों। अच्छा 22 इंटू ये है डिजॉल्व ऑक्सीजन दोस्तों 10 है, 22 के करस्पॉन्डिंग 10 है, 30 के कर-, 3 के करस्पॉन्डिंग 0 है, तो 22 के करस्पॉन्डिंग 10 है दोस्तों। इसे मैं करेक्ट कर लेता हूँ, बाईस इंटू दस और ये बाईस इंटू दस प्लस तीन इंटू जीरो अपॉन बाईस प्लस तीन। तो ये दोस्तों आपका मिक्सचर का डिजॉल्व ऑक्सीजन हो गया। जब आप इसे सॉल्व करेंगे दोस्तों ये 8.8 मिलीग्राम पर लीटर हो जाएगा। ये देख लीजिए दोस्तों 8.8 मिलीग्राम पर लीटर। तो जैसे ही आपने स्ट्रीम में वेस्ट वाटर मिलाया तो जो मिक्सचर की बीओडी डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो दोस्तों 8 पॉइंट हो गई। तो इनिशियल डेफिशिएंसी कितनी आई दोस्तों? इनिशियल डेफिशिएंसी, इनिशियल डेफिशिएंसी तो दोस्तों स्ट्रीम की डिजॉल्व ऑक्सीजन 10 थी, उसमें से क्या हो गया दोस्तों 8 पॉइंट आपका 8.8 मिक्सचर का हो चुका है। तो इनिशियली जैसे ही आपने मिक्स किया तो मिक्स करते ही T is equal to zero पे ऑक्सीजन की कमी कितनी आई दोस्तों, ये आ गई 1.2 मिलीग्राम पर लीटर, 1.2 मिलीग्राम पर लीटर। यही दोस्तों वो डीओ था जो आपके फॉर्मूले में है। तो ये जो चीज लिखी हुई है दोस्तों, ये चीज आपकी 1.2 आ गई। अब एल क्या है दोस्तों, बीओडी ऑफ द मिक्सचर है। तो बीओडी ऑफ द मिक्सचर भी निकाल लेते हैं दोस्तों यहां पर। तो BOD of, BOD of the diluted mixture, diluted mixture, BOD of the diluted mixture. तो दोस्तों ये मैं निकाल लेता हूं। तो L BOD of the mixture क्या हो जाएगा, BOD of the mixture is BOD of stream into discharge of stream plus BOD of waste water into discharge of waste water upon discharge of stream plus discharge of waste water. तो दोस्तों BOD of the mixture, BOD है दोस्तों 3 है और इसका डिस्चार्ज 22 के करस्पॉन्डिंग 3 है, 3 के करस्पॉन्डिंग 190 है। तो ये हम दोस्तों निकाल लेते हैं। 22 के करस्पॉन्डिंग 3 है, 22 इंटू तीन प्लस एक सौ नब्बे इंटू तीन डिवाइड बाई बाईस इंटू तीन इंटू एक सौ बाईस प्लस तीन। तो इसको जब बीओडी ऑफ द मिक्सचर हम निकालेंगे दोस्तों ये आ जाएगा 25.44 मिलीग्राम पर लीटर। तो मिक्सचर की बीओडी इतनी है। अब स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन में हम दोस्तों ये सारी वैल्यू रखेंगे और इसको हम सॉल्व कर देंगे। तो according from Strater Philip equation, sir SSC JE के लिए प्री का क्या का क्लास लगाइए? अ, छोटे लाल सिंह बिल्कुल लगाऊंगा यार। देखो आ, मैं एक काम करता हूं, अभी आ, इसको कंप्लीट कर देता हूं दोस्तों। ये 10 दिन में पूरा मेंस की तैयारी कंप्लीट हो जाएगी। 10 मैं डेली 5 क्वेश्चन करा रहा हूं और 5 क्वेश्चन के बाद मैं ssc je prelims की क्लास स्टार्ट कर दूंगा। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप ये चैनल देखते हैं और ssc je की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो दोस्तों मैं क्या करूंगा कि 10 दिन के बाद जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद प्रीलिम्स की क्लास स्टार्ट कर दूंगा।
यार छोटे लाल देखो दिल पे नहीं लेते हैं, आपने प्रिपरेशन करी, 119 नंबर आपके आए हैं दोस्तों। 119 नंबर लाना भी देखिए अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। 119 नंबर देखो सबके नहीं आए होंगे छोटे लाल, आपके 119 नंबर आए हैं तो आप अप्रिशिएट, बहुत मेहनत करी होगी आपने दोस्तों, तब आपके 119 नंबर आए हैं। आप इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, ठीक 3 महीने बाद फिर से प्रीलिम्स है। मेरे को बहुत खुशी होती है कि आप लोग मुझे सजेशन देते हो कि इसके बाद प्रीलिम्स की क्लास स्टार्ट करें। मैं बिल्कुल इस इन 10 दिनों के बाद, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट यहाँ पर मेंस की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो ठीक 10 दिन के बाद जैसे ही मैं ये 53 क्वेश्चन करा दूँगा, मैं उसके बाद प्रीलिम्स की तैयारी में लग जाऊँगा और आपको बाकायदा यहाँ पर बहुत अच्छे से सारे सब्जेक्ट्स को बहुत डिटेल में और 3 महीने में आपकी बहुत अच्छी प्रिपरेशन में करा दूँगा। तो आप जुड़े रहिए दोस्तों, ये चीज से भी आप अपने कॉन्सेप्ट बिल्ड कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि जो 2019 की वैकेंसी है उसके लिए जो मेंस का पेपर है दोस्तों वो जुलाई में है, तो सिर्फ 6 महीने ही आपके पास बचे हैं। तो ये चीज आपको दोबारा फिर करनी पड़ेगी। इससे अच्छा आप अभी से इन 10 क्वेश्चन को कर लीजिए, आप सिर्फ अपने अपने 53 क्वेश्चन को कर लीजिए, सिर्फ 10 दिन लगाइए, इनके नोट्स बना लीजिए और फिर दोस्तों ताकि आपको लास्ट में जब 2019 के लिए आपको मेंस देना पड़ेगा तब आपको कोई दिक्कत ना हो। तो मैं आपसे यही गुजारिश करूँगा कि यार दोस्तों कर लो ये क्वेश्चन 53, आपको बहुत हेल्प आने हेल्प मिलेगी इन चीजों से। और इन क्वेश्चन के छोटे छोटे चीज, इन, इन सारे कन्वेंशनल क्वेश्चन से दोस्तों छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी न्यूमेरिकल बन जाते हैं, तो आप प्लीज करिए इन क्वेश्चन को, आपको बहुत फायदा मिलेगा। तो, तो स्ट्रेटर फिलिप्स इक्वेशन जो है दोस्तों उसको मैं लिख देता हूं और डेफिशिएंसी निकाल देता हूं। तो deficiency in oxygen at any time T, तो ये डीओटी क्या है, deficiency in oxygen, deficiency of oxygen at time T, at time T is equal to, ये आपकी जो इक्वेशन है दोस्तों ये आप निकाल लीजिए, डेफिशिएंसी जो है आपके ऑक्सीजन की। तो ये जो इक्वेशन है दोस्तों ये क्या है, K D into L, K D upon K R minus K D, ten की power minus into T minus ten की power minus K R into T. K D sir GATE की फुल क्लासेस, सर gate की फुल क्लासेस, अल्टीमेट नोट्स, यार gate की क्लासेस। ठीक है दोस्तों मैं एक काम करता हूं, मैं ओपिनियन ले लेता हूं, कई सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं, तो एक्चुअली क्या है कि मैं भी ज़्यादा टाइम अभी नहीं निकाल पा रहा हूं। gate की पूरी क्लासेस दोस्तों मैं unacademy के प्लस प्लेटफॉर्म पे ले रहा हूं साइमल्टेनियसली। इस वाले प्लेटफॉर्म पे मुझे कई सारे स्टूडेंट्स ने ssc je के लिए रिक्वेस्ट करी है, तो मैं कमेंट सेक्शन पे एनालाइज कर लेता हूं कौन से स्टूडेंट्स ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं क्लासेस के लिए, तो मैं वैसे ही क्लासेस स्टार्ट कर दूंगा। तो आप जुड़े रहिए दोस्तों और केडी और केआर की वैल्यू कितनी दी हुई है? केडी की वैल्यू दोस्तों डीऑक्सीजनेशन कौन, केडी की वैल्यू 0.11 है, केआर की वैल्यू 0.33 है, तो 11 और 33 ये वैल्यू निकाल देते हैं दोस्तों और इसमें आंसर निकल आएगा। तो ये जो वैल्यू है केडी की वैल्यू है 0.11, ultimate BOD of the mixture दोस्तों 25.44 अपॉन केआर की वैल्यू दोस्तों 0.33 और केडी की वैल्यू 0.11 इंटू टेन की पावर माइनस केडी की वैल्यू 0.11 इंटू दो दिन के बाद आपको देखना है माइनस टेन की पावर माइनस 0.33 इंटू फिर दो दिन के बाद आपको देखना है कि कितनी डेफिशिएंसी हुई ऑक्सीजन में, plus dissolved oxygen initial deficiency कितनी है दोस्तों 1.2 की हमने निकाली थी, 10 की power minus 0.33 into two days के बाद। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी 5 पॉइंट, तो deficiency in dissolved oxygen after two days, तो मिक्सचर में जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी आएगी आफ्टर टू डेज, जब आप इसे सॉल्व करेंगे दोस्तों इस पूरी चीज को, तो ये आपको कैलकुलेटर से दोस्तों करनी पड़ेगी। और ये क्वेश्चन दोस्तों जो चीज है gate के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन से अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, सिर्फ डीओ मिक्स और बीओडी मिक्स निकालने को आया है। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स तो यहां से जो वैल्यू आपकी आ जाएगी डेफिशिएंसी जो ये दो दिन के बाद जो डेफिशिएंसी है वो 5.14 मिलीग्राम पर लीटर है, इतनी डेफिशिएंसी हुई है। अब क्वेश्चन में अब आपको क्या था, जब आपने मिक्सचर बनाया, मिक्सचर जब बनाया तो दोस्तों डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कितनी थी, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन थी दोस्त जब दस थी, और दो दिन के बाद मिक्सचर में जो डेफिशिएंसी आ गई दोस्तों वो 5.14 आ गई। तो कितनी कमी आ गई दोस्तों ये हम निकाल सकते हैं। तो प्रेजेंट ये कमी आ गई और ये इतनी थी दोस्तों, तो प्रेजेंट में कितनी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होगी, तो after two days dissolved oxygen of mixture दोस्तों कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों 10 में से आप क्या करिए, 10 में से आप माइनस कर दीजिए, ये आपका, ये आपका हो जाएगा सैचुरेटेड डीओ है ये। सैचुरेटेड डीओ में से कमी कितनी आ गई, 10 में से 5.14 आप घटा दीजिए, तो ये इतना करने के दोस्तों 15 मार्क्स हैं, ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देख लीजिए आप। तो 15 मार्क्स का क्वेश्चन है दोस्तों, आपको बस एक बार कॉन्सेप्ट समझना है। यहां पर तीन कॉन्सेप्ट लगे हैं, मैं हाईलाइट कर देता हूं क्या तीन कॉन्सेप्ट है। एक तो जो डेटा दिया हुआ था डिस्चार्ज ऑफ द स्ट्रीम दिया हुआ था वेस्ट वाटर का, और DO of waste water, DO of stream, BOD of stream और बीओडी ऑफ वेस्ट वाटर। तो सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये दो फॉर्मूले लगाने आने चाहिए कि जब भी कोई चीज रिवर में या कोई दो मिक्सचर बनाते हैं उस मिक्सचर का डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन कितना हो जाएगा, वो ये एक फॉर्मूला हो गया। उसके बाद अगर आपने कोई मिक्सचर बनाया उसका मिक्सचर का बीओडी कितना हो जाएगा, एक ये फॉर्मूला आपके पास आ गया। और दोस्तों स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन से आप ये बता सकते हो कि नदी में दो दिन के बाद डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन में कितनी कमी आएगी, तो आप वो भी आप निकाल सकते हैं। तो dissolved oxygen after time T जो है वो ये फॉर्मूला आ गया, K D into L upon K R minus K D. तो ठीक है, टेन की power minus K D into T minus ten K R into T plus D O into ten की power minus K R into T. तो ये स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन है दोस्तों। इस इक्वेशन को यूज करने के, अब आप देखो दोस्तों डीओ मिक्स के पाँच मार्क्स थे, ये फॉर्मूला निकालने के पाँच मार्क्स, बीओडी मिक्सचर निकालने के पाँच मार्क्स दोस्तों दस मार्क्स हो गए, और फिर ये जो आपकी जो स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन है इसको सॉल्व करने के दोस्तों पाँच मार्क्स, तो पंद्रह मार्क्स इस क्वेश्चन से आपको मिल जाएँगे। जिसमें हमने क्या किया दोस्तों, मिक्सचर डीओ मिक्स निकाल लिया हमने फटाफट, और उसके बाद डेफिशिएंसी निकाली। इनिशियली डेफिशिएंसी कितनी है पानी में, तो सैचुरेटेड डीओ में से कितनी कमी आई, 1.2 की कमी आई, तो ये 1.2 आपने निकाल लिया। उसके बाद दोस्तों आपने mixture BOD of the mixture निकाला दोस्तों, इसके पाँच मार्क्स आपके 25.44 ये वैल्यू आ गई। उसके बाद दोस्तों आपने क्या किया कि स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन लगा दी, DO at any time T दोस्तों आपने जब सॉल्व किया तो ये स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन में सारी चीजें पुट कर दी और आपका आंसर आ गया। तो ये दोस्तों डेफिशिएंसी आई दो दिन में 5.14। तो एट प्रेजेंट कितनी डिजॉल्व ऑक्सीजन है after two day, dissolve oxygen कितनी प्रेजेंट है अभी भी पानी में, वो कितनी है दोस्तों, 10 आपकी सैचुरेटेड डीओ थी, 5.14 आपकी कमी आ गई, तो दोस्तों कितना अभी भी डिजॉल्व ऑक्सीजन बचा है, 4.86 डिजॉल्व ऑक्सीजन अभी भी बची है। तो दोस्तों मुझे भले ही एक्सप्लेन करने में 20 मिनट्स लगे हैं, बट दोस्तों मैं आपको बताऊँ, अगर आप एक बार इसका सॉल्यूशन लिख लेंगे तो यही क्वेश्चन अगर gate में आता है तो भी आप सॉल्व कर ले जाओगे, और अगर ssc mains में आता है दोस्तों तो भी आप सॉल्व कर ले जाओगे। तो स्ट्रेटर फिलिप इक्वेशन देता है दो दिन के बाद कितनी कमी आएगी आपके मिक्सचर में डिजॉल्व ऑक्सीजन की, तो ये 4.86 आपका आंसर है। I hope आपको ये पूरा क्वेश्चन समझ में आया होगा। 15 मार्क्स का क्वेश्चन है और दोस्तों ssc je 2016 में ये आया था। सुबह जो मैंने क्वेश्चन कराया था दोस्तों वो ssc je 2017 में आया था। तो यहाँ पे मैं दोस्तों इस पेन यूज कर लेता हूँ और जो चीज गिवन है वो सबसे पहले एज यूजुअल मैं लिख लेता हूँ। तो दोस्तों जो चीज गिवन है सबसे पहले मैं वो लिख लेता हूँ। देखिए दोस्तों जो चीज गिवन है, देखिए एक टाउन है जो कि गंगा रिवर के है, उसमें जो डिस्चार्ज आ रहा है, a town on the bank of the river Ganga discharges of treated waste water into river. तो ये दोस्तों इतना डिस्चार्ज है, 18,000 metre cube per day treated water आप क्या कर रहे हो, इतना डिस्चार्ज आप रिवर गंगा में डिस्पोज कर रहे हो। और ट्रीटेड वाटर की जो बीओडी है दोस्तों, 5 डे बीओडी उसका जो है 20 मिलीग्राम पर लीटर है, डीके कांस्टेंट उसका 0.12 पर डे है at 20 degree Celsius. The river has a flow rate of, अब रिवर का डिस्चार्ज लिखा हुआ है 0.43 मीटर क्यूब पर सेकंड, उसकी अल्टीमेट बीओडी लिखी हुई है दोस्तों। The DO of the river is इतना दिया हुआ है, the DO of waste water is 0.4 milli, compute the DO and the initial ultimate BOD in the river immediately after mixing. तो मिक्सिंग का क्वेश्चन हम दोस्तों कर चुके हैं कहीं ना कहीं। तो ये है दोस्तों, ये मान लेते हैं गंगा रिवर है और इसमें आप क्या कर रहे हो, वेस्ट वाटर डिस्पोज ऑफ कर रहे हो। तो ये रिवर है और इसमें आप क्या कर रहे हो दोस्तों, वेस्ट वाटर डिस्पोज ऑफ कर रहे हो, waste water आपको डिस्पोज करना है। अब दोस्तों दो तीन चीजें दी हुई हैं यहाँ पर कि जो डिस्चार्ज है आपका वेस्ट वाटर का अट्ठारह हजार मीटर क्यूब पर डे है। Discharge of the waste water is eighteen thousand metre cube per day. तो ये दोस्तों डिस्चार्ज गिवन है। और मैं आपको बता देता हूं कि the treated waste water has a BOD five of twenty milligram per litre. The treated waste water, अब ट्रीटेड वेस्ट वाटर आप डाल रहे हो दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा, पहले से ही ट्रीट करके आप क्या कर रहे हो, गंगा रिवर में उसे डिस्पोज ऑफ कर रहे हो। तो दोस्तों ट्रीटेड वेस्ट वाटर का बीओडी फाइव ट्वेंटी है और डिके रेट कौन सा zero point one two per day है। BOD five of this waste water is, ये कितना दिया हुआ है दोस्तों, twenty milligram per litre, twenty milligram per litre. और दोस्तों इसका जो डिके रेट कांस्टेंट है केडी, ये कितना है दोस्तों, zero point one two per day, zero point one two day minus one. तो जीरो पॉइंट वन अगर होता है दोस्तों वो टेन की पावर में होता है, तो ये ध्यान रखिएगा। Twenty day the river flow, अब रिवर का डिस्चार्ज दिया हुआ है point four three metre cube per second. तो डिस्चार्ज ऑफ रिवर जो है दोस्तों यहां लिख देता हूं मैं, discharge of river is point four three metre cube per second. Discharge seconds में दिया हुआ है। रिवर का डिस्चार्ज आपको दे दिया दोस्तों, अल्टीमेट बीओडी दिया हुआ है फाइव मिलीग्राम पर लीटर। इसकी जो अल्टीमेट बीओडी है दोस्तों वो है फाइव मिलीग्राम पर लीटर। और क्या चीज दी हुई है गिवन दोस्तों, ये मैं देख लेता हूं। The D of the river is six and D of waste water point four. तो डीओ ऑफ रिवर जो है दोस्तों वो सिक्स मिलीग्राम पर लीटर है और डीओ ऑफ वेस्ट वाटर जो है दोस्तों, वेस्ट वाटर है पॉइंट फोर मिलीग्राम पर लीटर। तो डिजॉल्व ऑक्सीजन जो है वेस्ट वाटर में, एक लीटर वेस्ट वाटर में पॉइंट फोर ऑक्सीजन है और डिजॉल्व ऑक्सीजन जो रिवर में है, एक लीटर रिवर के वाटर में सिक्स मिलीग्राम ऑक्सीजन है। Compute the DO and initial ultimate BOD, initial ultimate BOD in the river immediately after mixing, ये आपको निकालना है। डीओ ऑफ जैसे ही आपने मिक्स किया, तो जैसे ही मिक्स किया डीओ आपका जो मिक्सचर है वो कितना होगा, डीओ मिक्सचर आपको फॉर्मूला मैंने सुबह ही बताया आज दोस्तों, फिर से आप वो वीडियो लेक्चर देख लीजिए या हम फिर से यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं इस चीज को। डीओ मिक्सचर कितना है, initial ultimate BOD in the river, initial ultimate BOD, तो इनिशियल अल्टीमेट बीओडी भी आपसे पूछा हुआ है, initial ultimate BOD of river, ये आपको दोस्तों पूछा हुआ है। तो initial ultimate BOD of the river mixture, तो ये आपको ये निकालना है, ये सारी चीजें हैं। अब ये देखिए दोस्तों कितने मार्क्स का क्वेश्चन है, पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन है, तो यानी एक पार्ट जो होगा इसका मोर और लेस इक्वल मान लेते हैं, साढ़े सात साढ़े सात मार्क्स का मान लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमें क्या करना है, एक तो डिस्चार्ज ऑफ द रिवर दोस्तों मीटर के ऊपर सेकंड में दिया है और ये दोस्तों दिया हुआ मीटर के ऊपर डे में। तो डिस्चार्ज ऑफ द रिवर पहले हम कन्वर्ट कर लेते हैं, इसका अब हम सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन तो सबसे पहले दोस्तों मैं क्या करता हूँ, डिस्चार्ज ऑफ द रिवर निकाल देता हूँ in metre cube per day. अब दोस्तों क्या चीज है, एक सेकंड में जो डिस्चार्ज आ रहा है दोस्तों point four three metre cube आ रहा है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक सेकंड में दोस्तों डिस्चार्ज आ रहा है पॉइंट फोर थ्री, तो एक मिनट में कितना आएगा आपको पता है, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड होते हैं। ये एक मिनट का डिस्चार्ज है। इंटू दोस्तों किया सिक्सटी, ये दोस्तों एक घंटे का डिस्चार्ज है। इंटू दोस्तों क्या कर दिया, चौबीस से कर दिया, तो ये एक दिन का डिस्चार्ज है दोस्तों। तो ये कितना आ गया दोस्तों, मीटर क्यूब पर डे में इसका आ गया। तो आपने क्या किया दोस्तों, इसे कन्वर्ट कर दिया इसे मीटर क्यूब पर डे में। तो एक दिन में इतना डिस्चार्ज दोस्तों पर डे, इतना डिस्चार्ज, इतने मीटर क्यूब का वॉल्यूम का पानी फ्लो करेगा। इसे जब आप सॉल्व करेंगे point four three, sixty into sixty into twenty four दोस्तों क्या होता है, eight six four double zero होता है। ये होता है दोस्तों eight six four double zero. तो पॉइंट फोर थ्री को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों एट सिक्स फोर डबल जीरो से, इसे मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, eight six four double zero into zero point four three, तो थ्री सेवन वन फाइव टू आ जाएगा, थ्री सेवन वन फाइव टू। तो ये दोस्तों आ जाएगा three seven one five two metre cube per day. तो पहले आपने ये टास्क कंप्लीट कर लिया कि डिस्चार्ज ऑफ द रिवर को किसमें कन्वर्ट कर दिया, डिस्चार्ज ऑफ द रिवर को आपने कन्वर्ट कर दिया दोस्तों किसमें, मीटर क्यूब पर डे में। ये हो गया दोस्तों। अब ये चीज कन्वर्ट हो गई। अब डीओ ऑफ मिक्सचर आप निकाल लीजिए। डीओ ऑफ मिक्सचर जो आपको निकालना है दोस्तों, डीओ ऑफ मिक्सचर कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स, डीओ ऑफ मिक्सचर आप निकालेंगे DO of river, DO of river into discharge of river plus DO of treated waste water, treated waste water into discharge of waste water, treated waste water upon, upon क्या हो जाएगा, discharge of river plus discharge of treated waste water. तो ये चीज दोस्तों पूरी की पूरी आपकी आ गई है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं पहला पार्ट। तो डीओ ऑफ मिक्स क्या हो जाएगा, डीओ ऑफ मिक्सचर। तो दोस्तों डीओ ऑफ रिवर आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, डीओ ऑफ रिवर कितना है, DO of river is six milligram per litre और इसका डिस्चार्ज अभी हमने निकाला है। और डीओ ऑफ वेस्ट वाटर आपको दिया हुआ है पॉइंट फोर और ये अट्ठारह हजार मीटर क्यूब पर डे। तो discharge of the river is three one, three seven one five two, three seven one five two, ये सेवन कर लीजिएगा friends, three seven one five two into ये डीओ ऑफ दोस्तों रिवर क्या है सिक्स मिलीग्राम पर लीटर पर discharge of the waste treated waste water is अट्ठारह हजार और DO of waste water is point four upon ये कितना हो जाएगा दोस्तों, डिस्चार्ज को ऐड कर देते हैं three one three seven one five two plus eighteen thousand, eighteen thousand. इसे जब आप सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स तो ये जो वैल्यू आ जाएगी ये आएगी four point one seven मिलीग्राम पर लीटर। तो ये दोस्तों आ गया 4.17 मिलीग्राम पर लीटर। अब आपसे क्या पूछा है दोस्तों कि सेकंड पार्ट आपसे क्या पूछा है कि do of the mixture तो आपने निकाल लिया, अब इनिशियल बीओडी ऑफ रिवर आपसे पूछा हुआ, initial ultimate BOD of river ये आपसे पूछा हुआ है, या मिक्सचर आप कर देते हैं तो वो निकाल लेते हैं हम यहाँ पर दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा फ्रेंड्स कि मुझे पता है ultimate BOD of the river पता है, ठीक है, बीओडी रिवर मिक्सचर, ये मिक्सचर कर लेते हैं दोस्तों, मिक्सचर का आपको निकालना पड़ेगा क्योंकि ultimate BOD of the river आपको दिया हुआ है, 5 डे बीओडी आपको दिया हुआ है वेस्ट वाटर का, आप ultimate BOD of waste water निकाल लेते हैं। तो हमारा अगला टास्क क्या है दोस्तों, ultimate BOD, ultimate BOD of treated waste water, क्योंकि बार बार ट्रीटेड लिख रहे हैं हम, ट्रीटेड वेस्ट वाटर। तो दोस्तों आपको पता है BOD 5 is equal to BOD ultimate 1 minus 10 की power minus K D into T. तो ये चीज आपको बीओडी 5 आपको क्वेश्चन में दी हुई है दोस्तों, 20 milligram per litre is equal to ultimate BOD L होता है 1 माइनस 10 की पावर माइनस के की जो वैल्यू है वो कितनी है 0.12 इंटू 5 दिन पे आप देख रहे हैं। तो यहाँ से दोस्तों क्या हो जाएगा, ultimate BOD, BOD ultimate is equal to 20 divide by 1 minus 1 upon 10 की पावर 0.12 इंटू 5। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी 26.71 मिलीग्राम पर लीटर, 26.71 मिलीग्राम पर लीटर। ये दोस्तों क्या हो गया, ultimate BOD of the treated water. अब ultimate, uh, BOD of, ultimate BOD of mixture आपको निकालना है, मिक्सचर। तो ये क्या हो जाएगा, ultimate BOD ultimate of the mixture. तो ये हो जाएगा दोस्तों ultimate BOD of river, ultimate BOD of river into discharge of river stream Ganga river plus ultimate BOD of, of waste water, treated waste water into discharge of waste water upon, दोनों का डिस्चार्ज ऐड करना पड़ेगा, treated waste water plus discharge of river. तो नेक्स्ट दोस्तों क्या है, इस अल्टीमेट बीओडी का जो आप बीओडी मिक्सचर का जो आप निकालेंगे दोस्तों, ये BOD of river, ultimate BOD of river कितना है दोस्तों, ये आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है। Ultimate BOD of river is 5 milligram per litre, 5 milligram per litre, 5 milligram per litre into discharge of the river कितना है दोस्तों, डिस्चार्ज ऑफ द रिवर अभी हमने निकाला था 3137152, metre cube per day plus ultimate BOD of waste water अभी हमने निकाला है दोस्तों कितना है, 26.71, 26.71 into discharge of waste water कितना दिया हुआ है दोस्तों, 18,000 दिया हुआ है, 18,000 upon discharge of waste water कितना है दोस्तों, वेस्ट वाटर का डिस्चार्ज है दोस्तों 18,000 Three seven one five two. तो दोस्तों जब आप इस पूरी चीज़ को सॉल्व करोगे, डायमेंशन वाइज देख लीजिए दोस्तों, ये कितना है दोस्तों, मीटर क्यूब पर डे में है, ये चीज़ मीटर क्यूब पर डे में है, और ये मिलीग्राम पर लीटर में है, और ये दोस्तों मीटर क्यूब पर डे में है। तो इससे जो आंसर आपका आ जाएगा दोस्तों वो आएगा मिलीग्राम पर लीटर में। तो अल्टीमेट बीओडी जो आपका हो जाएगा दोस्तों, ये आपका आएगा 12.085। तो अल्टीमेट बीओडी आपका आ जाएगा 12.085 मिलीग्राम पर लीटर। तो ultimate BOD of the mixture ये आपको निकालना था। तो दोस्तों इसमें तीन चीज़ें कहीं ना कहीं निकालने को होती, मैं हाईलाइट कर देता हूँ। तो तीनों चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या चीज़ें। एक तो दोस्तों ये कि इनिशियली जैसे ही आपने मिला है तो मिक्सचर का अल्टीमेट बीओडी कितना हो गया, 12 हो गया। उसके बाद दोस्तों आपसे क्या पूछा है कि ultimate BOD of treated water, तो एक ये फॉर्मूला हो गया ultimate BOD of treated water, ये आपको निकालना है। दूसरी चीज और तीसरी चीज दोस्तों आपको यहाँ पर क्या पूछी हुई है, डीओ ऑफ द मिक्सचर, ये आप कैसे निकालोगे, तो तीन चीजें पूछी हुई है। और चौथी चीज जो थी दोस्तों यहाँ पर ये डायमेंशन कन्वर्ट करना, मीटर क्यूब पर सेकंड को मीटर क्यूब पर डे में कन्वर्ट कर देना, ठीक है। तो एक सेकंड में दोस्तों इतना डिस्चार्ज आ रहा था और एक दिन में कितना जाएगा दोस्तों, तो एक, एक सेकंड पहले आपने इसे कन्वर्ट कर लिया मिनट में, मिनट से फिर आवर में, आवर से फिर दोस्तों किसमें कर लिया, पर डे में। तो 60 इंटू सिक्सटी इंटू ट्वेंटी फोर, तो ये आपने दोस्तों क्या किया, कन्वर्जन कर दिया। तो इसके दोस्तों आपके 15 मार्क्स है, तो ये 15 मार्क्स का क्वेश्चन है। तो मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, ये चीज़ को इरेज कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन मैं यहाँ पर आपको सॉइल का करा देता हूँ और मैं एक बार रिमार्क देख लेता हूँ, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा दोस्तों। तो डीओ मिक्स और बीओडी मिक्स के ऊपर काफी क्वेश्चन हमें मिल गए। अगला क्वेश्चन दोस्तों 15 मार्क्स का है, देखिए five plus four plus six, तो 10 15 मार्क्स का है, SSC JE 2004 का। तो ये दूसरा क्वेश्चन है, a cube of dried clay having sides 4 centimetre long has a mass. दोस्तों यहां पर एस आएगा, हैज अ मास ऑफ, ये एस कर देता हूं मैं, has a mass of 110 gram, ठीक है। तो क्यूब है दोस्तों, आपने साइज क्या लिया है, एक cube of dried clay, clay का आपने क्या किया, एक क्यूब बनाया हुआ है। तो ये दोस्तों मैंने क्या कर दिया, क्यूब बना दिया। इसको इरेज कर देता हूं।
ठीक है, और दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या है, 4 सेंटीमीटर लॉन्ग, तो मतलब क्या है, क्यूब है तो 4 सेंटीमीटर ये होगी डिस्टेंस, और ये लेंथ भी 4 सेंटीमीटर है और ये डिस्टेंस भी दोस्तों 4 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो ये आपने क्यूब लिया है क्ले का। और उसके बाद क्या है दोस्तों, और इसका ड्राइड जो इसका मास है, तो ड्राइड इसका जो मास है वो है दोस्तों 110 ग्राम। और क्या दिया हुआ है दोस्तों, the same cube of soil when saturated at unchange volume has a mass of 135 gram. तो ड्राइड सॉइल का ये मास है, और दोस्तों सैचुरेटेड जब है ये, यही पूरी सॉइल जब सैचुरेटेड है तो दोस्तों इसका वजन है 135 gram. Draw the soil element showing the volume and weight of the constituent and then determine the specific gravity of the soil solid and the void ratio. तो दोस्तों आपको क्या करना है, अ, सारे एलिमेंट शो करने हैं, वॉल्यूम शो करना है, वेट शो करना है, स्पेसिफिक ग्रेविटी डिटरमाइन करना है और वॉइड रेशियो। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी वॉइड रेशियो के दोस्तों 10 मार्क्स हो गए और एलिमेंट शो करने के 5 मार्क्स हो गए। तो ये चीज है। तो इसका मतलब 3 फेज डायग्राम बनाना है। तो दोस्तों, दोस्तों जब सॉइल ड्राई है, तो ये जब ड्राई है सॉइल दोस्तों, तो टोटल वॉल्यूम तो दोस्तों सेम है, पूरे वॉल्यूम का सॉइल का जो वो है। तो जब ड्राई है तो दोस्तों क्या होगा, सॉइल सॉलिड्स होंगे, सॉइल सॉलिड्स होंगे और क्या होगा दोस्तों, एयर होगा। और दोस्तों जब सॉइल आपने सैचुरेट कर दी तो क्या होंगे, फेज डायग्राम में सॉइल सॉलिड्स होंगे और दोस्तों क्या होगा, वॉइड्स में वाटर होगा। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो ये दोस्तों ड्राई केस का है और ये दोस्तों सैचुरेटेड केस का है। ठीक है, तो ये टोटल वॉल्यूम है। टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल अभी हम निकाल लेते हैं कितनी है दोस्तों। ठीक है, और ये भी दोस्तों क्या है, टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल है। ठीक है, यहां से लेके ये जो चीज है दोस्तों वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स है और ये वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स है। या मैं वॉल्यूम को एक तरफ ही शो कर देता हूं लेफ्ट हैंड साइड पे, और वेट को दोस्तों मैं क्या करता हूं राइट हैंड साइड पे शो कर देता हूं। तो ये दोस्तों क्या है, तो ये वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स हैं और ये दोस्तों वॉल्यूम ऑफ सॉलिड्स हैं और ये वेट ऑफ एयर है। वेट ऑफ एयर को दोस्तों हम क्या मान के चलते हैं, जीरो मान के चलते हैं। Why? Because the density of air is very less as compare to solids and water. तो वेट ऑफ एयर को हम जीरो मान के चलते हैं। अब दोस्तों वेट ऑफ एयर जब जीरो है तो ड्राई सॉइल का जो वजन होगा उसमें क्या होगा, ड्राई सॉइल का जो पूरा वजन है उसमें क्या होगा दोस्तों, सिर्फ वेट ऑफ सॉलिड्स होंगे। तो वेट ऑफ सॉलिड्स कितना, वेट ऑफ ड्राई सॉइल दोस्तों 110 ग्राम है, मतलब ये पूरा 110 ग्राम है। ठीक है, अब दोस्तों जब आपने इसमें पानी डाला, जब ये सैचुरेट हो गई तो कितने वेट का पानी आया होगा दोस्तों, 110 से 135 हो गया, मतलब 25 ग्राम पानी आया होगा। तो वेट ऑफ वाटर कितना हो गया दोस्तों, वेट ऑफ वाटर ये हो गया दोस्तों 25 ग्राम। तो ये दोस्तों क्या हो गया, ये 25 ग्राम है और वेट ऑफ सॉलिड्स कितने हैं दोस्तों, 110 ग्राम। तो वेट तो मैंने शो कर दिया। अब पॉइंट आता है दोस्तों वॉल्यूम कैसे निकालना है हमें, ठीक है। तो वॉल्यूम आप दोस्तों कैसे निकालेंगे सोचिए बहुत ध्यान से। वॉल्यूम निकालने के लिए हमें यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, आप देखो बहुत दोस्तों ध्यान से कि वाटर कंटेंट हम यहाँ पर निकाल सकते हैं, क्योंकि स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालना है, वॉइड रेशियो निकालना है। वॉइड रेशियो क्या होता है, volume of voids upon volume of solids. ना हमें वॉल्यूम ऑफ सॉलिड पता है और ना हमें वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स पता है। तो दोस्तों बहुत ध्यान से यहाँ पर आप सोचिए कि आप क्या ट्रिक अपनाएँगे कि आपको ये सारी चीजें मिल जाए। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर क्या किया कि ठीक है, वॉल्यूम ऑफ वाटर निकाल लेते हैं और ठीक है दोस्तों ये मैंने एक चीज शो कर दी है। अब आगे की जो एनालिसिस है तो फटाफट दोस्तों देखिए यहाँ पर हमें पूछा गया है, हमें यहाँ पर पूछा गया है आ, मास आपका ये है 110, ठीक है, volume, total volume of soil हमें पता है दोस्तों। और दोस्तों बहुत ध्यान से देखिए, हमें वॉल्यूम ऑफ वाटर भी पता है। टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल दोस्तों कितनी है, total volume of soil is cube आपका चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर। तो टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल जो आपकी है दोस्तों, total volume of soil, total volume of soil जो है आपके पास वो कितनी है दोस्तों, चार इंटू चार इंटू चार। तो ये दोस्तों 64 सेंटीमीटर क्यूब हो गया दोस्तों, फोर, सिक्सटी फोर सेंटीमीटर क्यूब तो दोस्तों टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल है। अब dry density of the soil अगर मैं निकालूं, या वेट दिया हुआ है ना तो ड्राई वॉल्यूम नहीं डेंसिटी निकाल लेता हूं। तो दोस्तों देखिए ड्राई डेंसिटी ऑफ सॉइल क्या होता है, weight of soil upon volume of soil. तो वेट ऑफ सॉइल कितनी है दोस्तों, 110 है, वॉल्यूम ऑफ सॉइल 64 है। इसे जब आप कैलकुलेट करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा, हम्म, तो ये दोस्तों आ जाएगा 110 डिवाइड बाई 110 डिवाइड बाई 64, तो 1.71 आ जाएगा, 1.71 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूबिक सेंटीमीटर। ठीक है दोस्तों, अब टोटल वॉल्यूम ऑफ सॉइल 64 सेंटीमीटर क्यूब है, उसमें से दोस्तों पानी का, अ, जो वजन है, वेट ऑफ वाटर 25 ग्राम है। पहले तो हम ये देख लेते हैं कि टोटल वॉल्यूम में 25 ग्राम तो दोस्तों पानी है, तो ये जो वाटर है इसका वॉल्यूम कितना होगा दोस्तों, ये हम निकाल लेते हैं। इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, हमें पता है डेंसिटी ऑफ वाटर कितना होता है दोस्तों, 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, मतलब एक सेंटीमीटर, एक ग्राम का जो वॉल्यूम है दोस्तों एक सेंटीमीटर क्यूब है। तो हमें ये निकालना है दोस्तों कि 25 ग्राम पानी का, 25 ग्राम वाटर का वॉल्यूम कितना होगा, वॉल्यूम कितना होगा। हमें पता है दोस्तों एक ग्राम पानी का जो वॉल्यूम है एक सेंटीमीटर क्यूब है, तो 25 ग्राम पानी का जो वॉल्यूम हो जाएगा, volume of water, volume of water will be equal to 25 centimetre cube. तो ये हमने निकाल लिया दोस्तों। अब 64 टोटल वॉल्यूम है, उसमें से 25 सेंटीमीटर क्यूब दोस्तों पानी का वॉल्यूम है, तो इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों, सॉइल सॉलिड्स का वॉल्यूम कितना हो जाएगा, volume of Soil solids, volume of soil solids कितना हो जाएगा दोस्तों, 64 में से आपने 25 घटा दिया तो ये 39 आ जाएगा, 39 सेंटीमीटर क्यूब। और वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स कितना हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स, सारे के सारे वॉइड्स में जब पानी है दोस्तों तो पानी का जितना वॉल्यूम हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ वाटर ही तो वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स है, तो ये दोस्तों कितना हो जाएगा, 25 सेंटीमीटर क्यूब। तो वॉल्यूम ऑफ वाटर भी निकाल लिया, वॉल्यूम ऑफ वॉइड्स भी आपने निकाल लिया। तो मैं दोस्तों यहाँ पर मार्कर का कलर चेंज करके यहाँ पर क्या करता हूँ, ये कर देता हूँ। तो वॉल्यूम ऑफ वाटर यहाँ से लेके यहाँ तक तो दोस्तों 25 सेंटीमीटर क्यूब है, और ये टोटल कितना है दोस्तों, ये टोटल आपका जो वॉल्यूम है वो है 64 सेंटीमीटर क्यूब। तो ये जो बचा हुआ है ये दोस्तों 39 है ये, और इसी का मतलब क्या हो गया, ये दोस्तों ये चीज भी 39 हो गई। अब वॉल्यूम ऑफ एयर कितना हो गया दोस्तों, 25 मीटर क्यूब। तो अब दोस्तों हमें क्या निकालना है, देखिए हमने सारी चीजें तो दिखा दी, वेट ऑफ ये भी सारी वेट भी दिखा दिया, और दोस्तों क्या कर दिया, वॉल्यूम भी दिखा दिया। अब हमें फाइंड आउट क्या करना है, सॉइल एलिमेंट हमने दिखा दिए, वॉल्यूम भी दिखा दिया, वेट भी दिखा दिया। अब बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों, स्पेसिफिक ग्रेविटी निकालना है और सॉइल सॉलिड की स्पेसिफिक ग्रेविटी और वॉइड रेशियो निकालना है। हमें पता है वॉइड रेशियो क्या होता है दोस्तों, void ratio is defined as E. Void ratio is volume of voids upon volume of solids. Voids का वॉल्यूम कितना है दोस्तों, 25 है, सॉलिड्स का वॉल्यूम दोस्तों कितना है, 39 है। ठीक है, तो ये रेशियो आप निकाल लीजिए। अब जब 25 डिवाइड बाई 39 करेंगे you will get the answer. 25 divide by 39 0.64। तो वॉइड रेशियो इज 0.64, ये आ गया। Specific gravity of soil solid जो होता है वो क्या होता है, density of soil solid upon density of water. तो डेंसिटी ऑफ सॉइल सॉलिड क्या होता है दोस्तों, weight of soil solid upon volume of soil solid upon density of water is 1 gram per centimetre cube. अब दोस्तों वेट ऑफ सॉइल सॉलिड कितना है, सॉइल सॉलिड्स का वजन कितना है दोस्तों, ये आपने निकाला हुआ है 110 ग्राम है, तो 110, 110 divide by volume of soil solids कितना है, वॉल्यूम ऑफ सॉइल सॉलिड अभी हमने निकाला हुआ है वो 39 है, ये ग्राम में है, और ये 39 दोस्तों क्या है, सेंटीमीटर क्यूब है अपॉन 1। तो ये जो स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ, जब भी कभी दोस्तों सॉइल सॉलिड्स की बात करते हैं, ये जो स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है उसे हम बोल देते हैं true specific gravity, true specific gravity. और मास स्पेसिफिक ग्रेविटी में हम क्या लेते हैं, weight of total soil upon volume of total soil. हमें यहां पर सॉइल सॉलिड के लिए बोला है, तो यानी ट्रू स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो 110 डिवाइड बाई 39 जब आप करेंगे दोस्तों, 1110 डिवाइड बाई 39, ये 2.82 आ जाएगी। तो specific gravity of soil solid is 2.82। तो ये हमें निकालना था दोस्तों, वॉइड रेशियो निकालना था और सारे एलिमेंट्स शो करने थे, तो मैं यहाँ पर हाईलाइट कर देता हूँ। तो जो चीज निकालनी थी हमें, स्पेसिफिक ग्रेविटी दोस्तों 2.82 हमें निकालनी थी। उसके बाद दोस्तों वॉइड रेशियो हमें निकालना था 0.64, और हमें क्या निकालना था दोस्तों, ये सारी चीजें निकालनी थी।
ये 25 निकालना था, उनतालीस निकालना था, ये चौंसठ, उनतालीस और सारे वेट्स तो आपको दिखाने थे। तो यही चीज करना था दोस्तों। और इस क्वेश्चन के कितने मार्क्स है दोस्तों, 15 मार्क्स हैं। तो ये आपने क्या किया, विद इन मिनट्स आपने ये सारी चीजें सॉल्व कर ली। ये आया हुआ है ssc je, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर जुड़ गए हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, आप फटाफट देख लीजिए दोस्तों। और ये क्वेश्चन कई बार मैंने देखा है, ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन में भी कई बार आया हुआ है। तो ये मैं इसका ईयर आपको बता देता हूं फ्रेंड्स कि इसका कौन सा ईयर है, ये किस साल में आया है। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं, ये इसका जो ईयर है फ्रेंड्स, ये ssc je 2008 में आया हुआ है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं, ये ssc je 2008 में आया हुआ और ये 10 मार्क्स का क्वेश्चन है। काफी बार मैंने देखा है फाइननेस मॉडुलस के ऊपर स्टूडेंट्स को डाउट रहता है कि फाइननेस मॉडुलस क्या होता है। तो देखिए क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, एक सैंड सैंपल आपने लिया है 250 ग्राम का, तो सैंपल का जो वेट है, weight of the sample, sand sample is, यहां पर लिख देता हूं या नेक्स्ट पेज पे लिख देता हूं, weight of, weight of sand sample, weight of sand sample is 250 grams. Sand sample का वजन दोस्तों 250 ग्राम है और उसको सीव एनालिसिस किया आपने, सीविंग किया हुआ है successfully through the following sieve, left retention of the sieve are as follow. जितना लेफ्ट रह गया है दोस्तों वो लिखा हुआ है। What is the fineness modulus, what is, what sand it is, fine, medium और कोर्स। दोस्तों 10 मार्क्स का क्वेश्चन है। तो देखिए दोस्तों आपको पता होना चाहिए फाइननेस मॉडुलस क्या होता है, फाइननेस मॉडुलस आपको पता होना चाहिए, मॉड्यूलस। और दोस्तों अकॉर्डिंग टू फाइननेस मॉडुलस हम ये बता सकते हैं जो आपकी सैंड है वो फाइन सैंड है, मीडियम सैंड है या कोर्स सैंड है। For from the value of, from the value of fineness modulus, from the value of fineness modulus we can compute, we can compute the sand is, the sand is fine, medium या फिर कोर्स, फाइन, मीडियम या फिर कोर्स सैंड, ये हम बता सकते हैं सैंड के बारे में। अब दोस्तों फाइननेस मॉडुलस क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूं। फाइननेस मॉड्यूलस, फाइननेस मॉडुलस क्या होता है कि आप क्या करो, अ, समेशन कर दो, summation of cumulative percentage weight retain in the sieve analysis, summation of cumulative percentage weight retain of sieve analysis divide by hundred. तो ये दोस्तों इसका फॉर्मूला होता है। तो आप क्या करते हो दोस्तों, सीव एनालिसिस का रिप्रेजेंटेशन दिखाते हो। अभी मैं आपको एक टेबल बना देता हूं और उस टेबल में आप देख लीजिए रिप्रेजेंटेशन हम कैसे करते हैं। आप क्या करते हो, सीव साइज लेते हो, सीव नंबर या सीव साइज, या आपने सीव साइज ले लिया और सीव साइज के करस्पॉन्डिंग आप क्या देखते हो, ये देखते हो वेट रिटेन, वेट रिटेन, और फिर फ्रेंड्स देखते हो percentage weight retain, percentage weight retain, और फ्रेंड्स आप क्या देखते हो, cumulative percentage weight retain, cumulative percentage weight retain, और फ्रेंड्स लास्ट में आप देखते हो percentage finer, percentage finer. I hope ये परसेंटेज फाइनर, अ, वीडियो के पीछे नहीं गई होगी। तो दोस्तों जो लास्ट कॉलम है उसमें आप परसेंटेज फाइनर लिख दिए, मैं नीचे करके लिख देता हूं परसेंटेज फाइनर, ये शायद दिख रहा होगा। तो मैं वेट कर लेता हूं क्योंकि दोस्तों मैं जो लाइव आपको पढ़ा रहा हूं उसमें मेरी जो वीडियो है थोड़ा सा लैग करके चलती है, शायद, अ, फिफ्टीन थर्टीन सेकेंड का, अ, बफर होता है। तो मैं देख लेता हूं एक बार कि परसेंटेज फाइनर आपको विजिबल है कि नहीं है। तो ये विजिबल नहीं है दोस्तों, मुझे और नीचे लिखना पड़ेगा। तो ऐसा दोस्तों हमें यहाँ पर एक टेबल बनानी होती है। तो परसेंटेज फाइनर लास्ट वाला जो कॉलम है उसमें हम परसेंटेज फाइनर लिखेंगे। तो सीव साइज दोस्तों क्या है, मैं यहाँ पर टेबल से देख लेता हूँ, 10 एम एम, उसके बाद ठीक है, तो ये दोस्तों क्या है, इस रेशियो में आगे बढ़ रहा है 480। तो दोस्तों 15 माइक्रॉन, 30 माइक्रॉन, 60 माइक्रॉन, 120 माइक्रॉन, 240 माइक्रॉन, 480 माइक्रॉन और 10 एम एम। तो दोस्तों इस रेशियो में, क्योंकि सीव एनालिसिस में दोस्तों क्या होता है कि जो सीव्स होती हैं they are be arrange in the decreasing order. जो बड़ी सीव होती है वो ऊपर होती है और जो छोटी सीव होती है वो नीचे होती है। तो आप यहां पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, 10 एम एम सबसे ऊपर लिखना है, 10 एम एम, 480 माइक्रॉन, 480 माइक्रॉन और फ्रेंड्स क्या है 480 माइक्रॉन, 240, 120, 60, 15 दूनी 30, इसका डबल होता जा रहा है, 15, 30, 60, 120, 240, 480। तो 480 माइक्रॉन और 240 माइक्रॉन, 120 माइक्रॉन, 60 माइक्रॉन, 30 माइक्रॉन और 15 माइक्रॉन। तो इसके करस्पॉन्डिंग आपको वेट रिटेन निकालना है। ये टेबल मैंने पूरी बना दी है।
ये टेबल जब आपने बनाई है फ्रेंड्स तो यहाँ पर आप देख लेते हैं कि वेट रिटेन यहाँ पर तो ज़ीरो है। टेन एम एम के करस्पॉन्डिंग जो वेट रिटेन है दोस्तों वो ज़ीरो है। फिर आपका क्या है? रिटेन ग्राम्स में दस ग्राम यहाँ, दस, पंद्रह, पचास पचास, दस, पंद्रह, पचास पचास। तो ये दोस्तों कितना है? इन ग्राम्स। ठीक है तो ये कॉलम सेकंड है, ये कॉलम थर्ड है, ये कॉलम फोर्थ है और ये कॉलम फिफ्थ है। तो ये दोस्तों दस ग्राम है, दस ग्राम और क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में? दस, पंद्रह ग्राम, पचास ग्राम पचास ग्राम, पचहत्तर ग्राम, पंद्रह, पचास पचास, पचहत्तर। तो पंद्रह ग्राम, पंद्रह, पचास ग्राम और यहाँ पचास ग्राम रिटेन हो गया, पचहत्तर ग्राम और ये पचास ग्राम। तो ये दोस्तों रिटेन है सारी की सारी चीजें, दस ग्राम, पंद्रह ग्राम, पचास ग्राम, पचास ग्राम, पचहत्तर ग्राम और पचास ग्राम। तो परसेंटेज वेट रिटेन कैसे निकालेंगे? कॉलम टू डिवाइड बाई ढाई सौ इंटू हंड्रेड। तो ये दोस्तों आपको करना होगा। तो कॉलम टू डिवाइड बाई ढाई सौ इंटू हंड्रेड, तो इससे क्या आ जाएगा? परसेंटेज वेट रिटेन, क्योंकि टोटल वेट दोस्तों सैंपल का टू फिफ्टी ग्राम है, ढाई सौ ग्राम में से दस ग्राम अगर रिटेन हुआ तो कितना परसेंटेज हुआ ये आपको निकालना है। तो ये परसेंटेज आपको जब निकालना है तो अगर आप सॉल्व करोगे तो 10 ग्राम 250 का कितना हुआ दोस्तों, तो एक ग्राम तो 25 हो गया और ये दोस्तों पॉइंट्स में ही आएगा। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे दोस्तों ये 4% आ जाएगा। तो ये हो जाएगा दोस्तों 10 into hundred divide by two fifty. तो दोस्तों सिंपल वैल्यू दी हुई है ताकि आप आराम से कैलकुलेट कर सको। ऊपर हजार हो गया, नीचे ढाई सौ हो गया, तो ढाई सौ का चार गुना हजार होता है, तो ये दोस्तों चार परसेंट हो गया। पंद्रह डिवाइड बाई ढाई सौ इंटू सौ, तो ये ऊपर दोस्तों पंद्रह सौ हो गया, पंद्रह सौ डिवाइड बाई दो सौ पचास, इसे जब आप सॉल्व करेंगे दोस्तों ये दस परसेंट हो जाएगा। तो वेट रिटेन है दोस्तों दस है ये, ठीक है, ये दोस्तों चार परसेंट हो गया। और अगर आप ये चीज निकालते हैं तो इसे सॉल्व कर लेते हैं दोस्तों, ये कितना परसेंटेज आएगा। तो परसेंटेज वेट रिटेन दोस्तों यहाँ पर हम निकाल लेते हैं, तो ये चार परसेंट हो गया और ये दोस्तों पंद्रह इंटू दस सौ, तो पंद्रह सौ डिवाइड बाई ढाई सौ, तो ये दोस्तों छः परसेंट हो गया, छः परसेंट हो गया, ठीक है, पाँच पाँच दस, ठीक है, पचास divide into hundred divide by ढाई सौ, तो ये दोस्तों कितना हो जाएगा, पचास डिवाइड बाई ढाई सौ, तो ये दोस्तों बीस परसेंट हो गया। और ठीक ये भी बीस परसेंट हो जाएगा। और ये पचहत्तर है दोस्तों, पचहत्तर है तो पचहत्तर सौ डिवाइड बाई ढाई सौ, तो ये आप करेंगे दोस्तों तीस परसेंट हो जाएगा। और ये दोस्तों कितना हो जाएगा, बीस परसेंट हो गया। तो परसेंट क्यूमुलेटिव वेट रिटेन कितना हो गया फ्रेंड्स, क्यूमुलेटिव वेट रिटेन अगर आप निकालते हैं तो ये तो दोस्तों जीरो परसेंट हो गया, तो zero into hundred divide by ढाई सौ, तो ये तो दोस्तों जीरो परसेंट हो गया, ये जीरो परसेंट है क्यूमुलेटिव वेट रिटेन, ये कितना हो जाएगा चार परसेंट, ये दोस्तों दस परसेंट, ये फ्रेंड्स थर्टी परसेंट, ये दोस्तों फिफ्टी परसेंट और ये दोस्तों एट्टी परसेंट और ये दोस्तों हंड्रेड परसेंट।
ठीक है, तो जी 4, 10, 30, 50, 80, 100, तो ये क्यूमुलेटिव वेट रिटेन आ गया। परसेंटेज फाइनर क्या होता है friends? Percentage finer is 100 minus cumulative weight retain, cumulative percentage weight retain. तो ये तो दोस्तों ये 100% हो गया, ये फ्रेंड्स कितना हो गया 90, 100। अगर आप देखोगे दोस्तों तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी 96%, ये दोस्तों 90%, ये दोस्तों 70%, ये फ्रेंड्स हो जाएगा 50%, ये फ्रेंड्स हो जाएगा 20% और ये 0%। परसेंटेज फाइनर क्या बताता है, देखिए क्योंकि ये क्वेश्चन में पूछा नहीं है बट मैंने एडिशनली आपको यहां पर बता दिया है। देखो परसेंटेज फाइनर क्या बताता है, जैसे मान लीजिए 240 माइक्रॉन से जो छोटे पार्टिकल है, 240 माइक्रॉन के करस्पॉन्डिंग परसेंटेज फाइनर 90% है। मतलब क्या हो गया दोस्तों कि आपके जो सॉइल सैंपल है उसमें 240 माइक्रॉन से छोटे पार्टिकल 90% है और 240 माइक्रॉन से बड़े पार्टिकल कितने हैं, 10% है। तो इसे हम ऐसे एनालाइज करते हैं। अब जैसे 60 माइक्रॉन के करस्पॉन्डिंग कितना है, 60 माइक्रॉन के करस्पॉन्डिंग 50% परसेंटेज फाइनर है। मतलब क्या हो गया, आपके पूरे सॉइल सैंपल जो कितना था दोस्तों 250 ग्राम था, 250 ग्राम में, अ, 60 माइक्रॉन से छोटे पार्टिकल 50% थे, 60 माइक्रॉन से बड़े पार्टिकल 50% थे, 30 माइक्रॉन के आगे 20% है। मतलब आपके सॉइल सैंपल में 30 माइक्रॉन से छोटे पार्टिकल 20% है और 30 माइक्रॉन से बड़े पार्टिकल 80% है। तो आपको ऐसे एनालाइज करना है। पंद्रह परसेंट, पंद्रह माइक्रॉन के करस्पॉन्डिंग जीरो है, मतलब आपके सॉइल सैंपल में कोई भी पार्टिकल 15 माइक्रॉन से छोटा नहीं है, सारे के सारे पार्टिकल 15 माइक्रॉन से बड़े ही हैं। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। फाइननेस मॉडुलस के लिए हम क्या करते हैं तो friends, fineness modulus, fineness modulus percent summation of, uh, summation of cumulative, cumulative percentage weight retain divide by 100। तो सारे क्यूमुलेटिव परसेंटेज वेट रिटेन आप ऐड कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा, इसे मैं हाईलाइट कर देता हूं और इन्हें आपको ऐड करना है। तो 4, 10, 14 और ये 30, 50, 80, 100, तो वह ये दोस्तों कितना हो जाएगा, द 40, 90, 170, 270, 274% हो जाएगा। इनको जब आप ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 274 डिवाइड बाई 100, तो this will come out to be 2.74, 2.74। तो ये फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू आ गई। तो ये हमें निकालना था, F M fineness modulus is 2.74। और आपको यहाँ पे एक नोट लिखवा देता हूं, फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू और ये जो टाइप ऑफ सैंड है, अगर ये वैल्यू 2.2 से 2.6 होती है और 2.6 से 2.9 होती है और 2.9 से फ्रेंड्स ये वैल्यू अगर 3.2 होती है, तो देखो फाइननेस मॉडुलस अगर 2.2 से 2.6 होती है तो हम बोल देते हैं वो फाइन सैंड है। अगर फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू 2.6 से 2.9 होती है तो हम बोल देते हैं मीडियम सैंड है, मीडियम सैंड। और फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू अगर 2.9 से 3.2 होती है तो हम उसे बोल देते हैं कोर्स सैंड, कोर्स सैंड। तो ये तीन वैल्यू आपको देखनी है। तो हमारी जो वैल्यू है 2.74 है, 2.74 है तो इसका मतलब क्या हो गया, corresponding to the value of fineness modulus, corresponding to value of fineness modulus that is 2.74। आपकी जो सैंड है वो क्या हो जाएगी, वो मीडियम सैंड हो जाएगी, मीडियम सैंड। तो फ्रेंड्स यही पूछा था क्वेश्चन में। देखिए 2.74 है, 2.74 कहाँ आएगा, मैं हाईलाइट कर देता हूं, तो वो आएगा यहां पर 2.74। This will come under 2.6 to 2.9, तो इट इज मीडियम सैंड। तो ये आपको निकालना था फ्रेंड्स। इतना निकालने के देखिए कितने मार्क्स हैं, इतना निकालने के 10 मार्क्स हैं। तो SSC JE 2008 में एक क्वेश्चन है फाइननेस मॉडुलस का, और ये 10 मार्क्स का क्वेश्चन है। और ये भी पूछा है सैंड आपका फाइन है कि मीडियम है कि कोर्स है, तो आपने बता दिया दिस इज मीडियम सैंड। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, 10 मार्क्स आपने और कवर कर लिए हैं। एक और क्वेश्चन मेरा कवर हो गया है। अगला क्वेश्चन मैं फ्रेंड्स यहां पर करा देता हूं ताकि आपको एक और क्वेश्चन हो जाए। ये क्वेश्चन आया हुआ है 2009 में, दिस का, दिस इज, और ये 20 मार्क्स का क्वेश्चन है। मैं यहां पर लिख देता हूं SSC JE 2009, SSC JE 2009, और ये 20 मार्क्स का है, और ये 20 मार्क्स का क्वेश्चन है। तो ये आप एडिशनली लिख लीजिए। तो SSC JE 2009 का क्वेश्चन है। जो भी चीज गिवन है फटाफट आप उसे लिख लीजिए और आप एनालाइज करते हैं कि फ्रेंड्स आगे क्या इसका। तो स्क्रीन के सामने आपके क्वेश्चन लिखा हुआ है, आप गिवन लिख लीजिए और फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और इस वीडियो लेक्चर को ओवर करते हैं। तो हमारा डेली टारगेट रहता है कि हम दो क्वेश्चन सॉल्व करें, दो सुबह करते हैं दोस्तों, दो शाम को क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो कभी-कभी हम तीन क्वेश्चन भी ले लेते हैं, क्योंकि अगर एक छोटा क्वेश्चन लेते हैं तो तीन क्वेश्चन मैं ले लेता हूं, तो पांच क्वेश्चन हो जाते हैं एक दिन में।
ऑन जनरल चार से पाँच क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारी कोशिश यही रहेगी कि मैं बारह से तेरह दिनों में आपके पूरे सब्जेक्ट कवर करा दूँ। तो ट्वेंटी नाइन्थ को एग्जाम है, मेरी कोशिश रहेगी कि आज तारीख थर्टीन फोर्टीन है तो मतलब फोर्टीन डेज में मैं आपकी पूरी तैयारी करा दूँगा। बस आपको अपनी प्रिपरेशन का आधा घंटा सुबह देना है, आधा घंटा शाम को देना है। तो एक घंटे आप यूट्यूब पर दे दीजिए unacademy स्टूडियो ब्रिज प्लेटफॉर्म पे, जिससे आपकी पूरी प्रिपरेशन होती चली जाए। तो ये फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, आप इसमें गिवन लिख लीजिए और हम इसको एनालाइज करते हैं। राकेश कुमार आ गए हैं। Rakesh Kumar hello, I hope अच्छा कर रहे होंगे आप। और इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और इसका एनालिसिस करते हैं। ssc je का ये 2009 का क्वेश्चन है और इसको मैं एनालाइज करके आपको बता देता हूं कि ये ठीक है। तो फ्रेंड्स इसका हम क्वेश्चन निकाल लेते हैं। देखो क्या दिया हुआ है, कोर कटर के कोर कटर मेथड के ऊपर ये दिया हुआ है। तो देखते हैं, an embankment was compacted at a moisture content of 15%। आपने क्या किया, एक एम्बैंकमेंट को कॉम्पैक्ट किया और 15% क्या है उसका मॉइस्चर कंटेंट है। तो जो चीज गिवन है मैं उसे लिख देता हूं। तो ये चीज गिवन है, एम्बैंकमेंट की जो सॉइल है उसमें जो मॉइस्चर कंटेंट है वो दोस्तों कितना है, 15%। ये आपने लिख लिया, पहली चीज आपको ये दी हुई है। उसके बाद दिया है its density was determined with the help of core cutter. Core cutter method का यहां पर दिया हुआ है। The following data was calculated. Empty weight of cutter दोस्तों कितना है, कोर कटर मेथड क्या होता है, एक कोर कटर होता है हमारे पास जिसका जो वॉल्यूम होता है थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब होता है, ठीक है। और इसका, इसके ऊपर क्या होता है दोस्तों, एक ये डॉली होती है और डॉली क्या होती है 2.5 सेंटीमीटर की होती है। और हम इसे तब तक ग्राउंड में हिट करते हैं जब तक ये डॉली वन, वन सेंटीमीटर ऊपर ना रह जाए। तो खैर वो हम कोर कटर मेथड पे अभी नहीं जा रहे हैं, हम ये यहाँ पर जो चीज गिवन है वो बता देते हैं। एम्प्टी वेट ऑफ कोर जो है, ये empty weight of, weight of core cutter कोर कटर का जो एम्प्टी वेट है वो कितना दिया हुआ है, 1200 ग्राम दिया हुआ है। और जब इसमें सॉइल पूरी भर गई है तब उसका वजन कितना हो गया, 3200 ग्राम हो गया। तो इट इज 1200 ग्राम। और कटर का वेट प्लस उसके अंदर जो सॉइल का वेट है उसका वेट है दोस्तों 3200 ग्राम, मतलब उसमें 2000 ग्राम की सॉइल आ गई है। और वॉल्यूम दोस्तों कितना है, volume of the cutter is 1000 centimetre cube. तो ये बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चन दिया हुआ है। कोर कटर बिल्कुल होता है ऐसा, 1200 ग्राम का होता है, डेढ़, अ, एक किलोग्राम से सवा किलोग्राम का होता है। और दोस्तों सॉइल भी उसमें इसी रेंज की आती है। तो बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनाया गया है। Volume of core cutter is 1000 centimetre cube, 1000 centimetre cube ये आपको दिया हुआ है। Calculate the bulk density and saturation percentage of the embankment. Degree of saturation निकालने को बोला हुआ है, तो आपसे क्या बोला है, गामा बल्क निकालिए, डिग्री ऑफ सैचुरेशन निकालिए, दो चीजें निकालिए। और तीसरी चीज क्या दी हुई है, if the embankment becomes fully saturated due to rain then determine its moisture content and saturated density. तो और स्पेसिफिक ग्रेविटी सॉइल सॉलिड्स की दी हुई है 2.70। और बोल रहा है कि जब सॉइल पूरी तरीके से सैचुरेट हो जाएगी, सैचुरेट जब हो जाएगी तो जब सैचुरेट हो जाएगी तो पूछा है if the embankment become fully saturated due to rain then determine the moisture content and saturated density. तो गामा सैचुरेटेड पूछा है और मॉइस्चर कंटेंट उस टाइम पे पूछा है। तो ये दो चीजें और पूछी हैं। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर मैं यहाँ पर गामा बल्क निकाल सकता हूँ। गामा बल्क क्या होता है, bulk unit weight of, bulk unit weight of soil. तो देखिए ssc je में जो क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, बिल्कुल प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको दिया गया है, क्योंकि एक जेई की, जूनियर इंजीनियर की जो जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो साइट पे जाके बिल्कुल, अगर मैं सॉइल की बात करूँ तो ये काम होता है कोर कटर मेथड को यूज करना, बल्क डेंसिटी निकालना, मॉइस्चर कंटेंट निकालना। तो देयर आर वेरियस मेथड, जो प्रैक्टिकल चीजें होती हैं बिल्कुल वही जूनियर इंजीनियर का काम होता है और वो अपनी रिपोर्ट्स को असिस्टेंट इंजीनियर को दे देता है। तो बिल्कुल ये एक बिल्कुल ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, एनालाइज किया हुआ। देखिए बल्क, बल्क यूनिट वेट क्या होता है, weight of soil upon weight of soil in existing condition, weight of soil in existing condition upon volume of soil, weight of soil in existing condition upon volume of soil. तो weight of soil in existing condition देखिए कितना है दोस्तों, आ, कोर कटर के साथ 3200 ग्राम है और उसमें से वेट ऑफ कोर कितना है 1200 ग्राम है। तो 2000 ग्राम की जो सॉइल है कितने वॉल्यूम में आई है दोस्तों, इतने वॉल्यूम में, 1000 सेंटीमीटर क्यूब में आई है। तो आप यहाँ पे डेंसिटी निकाल सकते हैं, 3200 डिवाइड बाई 1200 डिवाइड बाई 1000। तो बल्क यूनिट वेट जो हो जाएगा दोस्तों ये 2000, ये 2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो ये गामा बल्क आपका एक आंसर तो आ गया। तो बल्क यूनिट वेट आपकी सॉइल का आ गया 2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, इतना आ गया आपका। अब आगे क्या चीज देखनी है, जब ये आ गया है अब आपसे क्या बोला हुआ है कि मॉइस्चर कंटेंट आपको दिया हुआ है, स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको दिया हुआ है, उसका डिग्री ऑफ सैचुरेशन आपको निकालना है। तो आपको पता है बल्क यूनिट वेट का जो फॉर्मूला होता है, G plus S E gamma W upon one plus E, ये आपको निकालना है। अब देखो, देखिए दोस्तों, ये तो आपने निकाल लिया, जी भी गिवन है, वॉइड रेशियो आपको नहीं गिवन है, ठीक है। और वॉइड रेशियो जब गिवन नहीं है तो हम कैसे एनालिसिस करेंगे। अब आपको पता है दोस्तों S E is equals to W G होता है, S E is equals to W G होता है। ये फॉर्मूले को याद करने का क्या तरीका है दोस्तों, सहवाग, सहवाग दोस्तों देख सकते हैं आप, S E is equals to W G. तो दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन आपसे पूछा हुआ है, मॉइस्चर कंटेंट आपको दिया हुआ है, स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको दिया हुआ है, ठीक है, और ये चीजें आपको दी हुई हैं, बल्क यूनिट वेट भी आपको दिया हुआ है। तो एक काम करते हैं फ्रेंड कि पहले तो हम वॉइड रेशियो निकाल लेते हैं। तो G plus S E की जगह डब्ल्यू जी लिख सकता हूं मैं, डब्ल्यू जी लिख सकता हूं, तो S E equals to W G. तो ये डब्ल्यू जी यहां रख के पहले मैं वॉइड रेशियो निकाल लेता हूं। तो यही शॉर्टकट तरीका है, gamma bulk is equals to G plus W G into gamma W upon one plus E, इससे वॉइड रेशियो आ जाएगा। जब वॉइड रेशियो आ जाएगा तो हम आपके एनालिसिस आगे कर सकते हैं। तो gamma bulk is equal to क्या हो जाएगा, गामा बल्क दिया हुआ है क्वेश्चन में, gamma bulk is 2 gram per centimetre cube is equal to specific gravity friends soil की कितनी दी हुई है, two point seven zero, two point seven zero plus, अ, उसके बाद क्या दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, ठीक है, इसमें डिग्री ऑफ सैचुरेशन भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे S E is equal to W G, E भी नहीं दिया हुआ है और डब्ल्यू जी भी नहीं दिया हुआ है। तो इसको देखिए दोस्तों, वॉइड रेशियो हम कैसे निकालेंगे, हमें पता है कि यूनिट वेट ऑफ वाटर आपको पता है और, अ, ठीक है, ये जो चीज है यहां से पहले तो वॉइड रेशियो आ जाएगा। वॉइड रेशियो आप निकाल लीजिए, डब्ल्यू जी, डब्ल्यू जी कितना है, अ, ये आपका कितना है, जी है, और डब्ल्यू जी, डब्ल्यू कितना है, zero point one five, zero point one five into two point seven zero. Unit weight of water कितना होता है, 1 gram per centimetre cube upon 1 plus void ratio. तो सबसे पहले तो हमने यहाँ पर वॉइड रेशियो निकाल लिया। तो वॉइड रेशियो यहाँ से कितना आ जाएगा, जब आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये थोड़ा सा दोस्तों मुझसे ये हो गया, इसे मैंने इरेज कर दिया और ये देखिएगा ये फॉर्मूला है दोस्तों, ये यहां से रेफर कर लीजिएगा। थोड़ा सा मुझसे राइटिंग पैड पे लिखने में थोड़ी सी गलती हो गई है। गामा बल्क का ये फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले में हमने सारी वैल्यू पुट करी है, सब हमें मिली है, वॉइड रेशियो नहीं पता है तो वॉइड रेशियो यहां से निकाल लेंगे। तो यहां से जब आप वॉइड रेशियो निकालेंगे, 1 plus E is equal to two point seven zero plus one, zero point one five, zero point one five into two point seven zero upon टू। जब इसे आप सॉल्व करेंगे तो वॉइड रेशियो आपका जो आ जाएगा 0.55 आ जाएगा, 0.55। तो वॉइड रेशियो आपके पास आ गया। जब वॉइड रेशियो आ गया, आपको पता है ये वाला फॉर्मूला, सहवाग वाले फॉर्मूले देखो, वॉइड रेशियो हमने कैलकुलेट कर लिया, स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें पता है, मॉइस्चर कंटेंट पता है, अब डिग्री ऑफ सैचुरेशन आप निकाल लोगे। तो डिग्री ऑफ सैचुरेशन निकाल लीजिए इस वाले केस में, S E is equal to W G, तो S is equal to W कितना है दोस्तों, one zero point one five, specific gravity two point seven zero upon zero point five five, तो डिग्री ऑफ सैचुरेशन यहाँ पर आ जाएगा। तो it will come out to be 73.3%। तो इसे जब आप कैलकुलेट करेंगे 73.3% आपका डिग्री ऑफ सैचुरेशन आ गया। इतनी चीजें आपने कैलकुलेट कर ली। अब आपसे क्या पूछा हुआ है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन आपने कैलकुलेट कर ली, गामा सैचुरेटेड अब आपसे पूछा हुआ है। गामा सैचुरेटेड कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स, तो जब आपकी सॉइल फुल्ली सैचुरेटेड हो जाती है, for fully saturated soil degree of saturation friends 1 है, डिग्री ऑफ सैचुरेशन जब 1 है तो आगे के एनालिसिस देखते हैं। Gamma saturated is equal to G plus S E gamma W upon one plus E. अब आपको पता है डिग्री ऑफ सैचुरेशन 1 हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, G is 2.70 plus void ratio is 0.55, unit weight of water is 1 upon 1 plus 0.55। तो गामा सैचुरेटेड आपका यहाँ से निकल के आ जाएगा। हम्म, तो ये जो फ्रेंड्स निकल के आया है 2.095 आ जाएगा, 2.095, ये चीज आ गई आपकी। अब बोला हुआ है कि, अ, मॉइस्चर कंटेंट निकालिए जब डिग्री ऑफ सैचुरेशन 1 है, तो हमें पता है S E is equal to W G. तो वॉइड रेशियो तो चेंज नहीं होते हैं जब आपका डिग्री ऑफ सैचुरेशन चेंज होता है, तो, तो degree of saturation 1, void ratio 0.55, W कितना है वो निकालना है, जी इज 2.70। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ से वॉइड रेशियो जो मॉइस्चर कंटेंट आ जाएगा 20.46% आ जाएगा। तो मॉइस्चर कंटेंट आपने निकाल लिया और आपके पास गामा सैचुरेटेड का ये फॉर्मूला था, तो आपने ये चारों चीजें निकाल ली। तो ये पूरा क्वेश्चन हमने सॉल्व कर दिया। एक बार आप इसे चेक कर सकते हैं, 2.70 प्लस 0.55 डिवाइड बाई 1.55, तो 2.095 आ जाएगा इसका आंसर। तो ये आपने पूरा क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन पसंद आए होंगे और दोस्तों आपने सॉल्व किए होंगे। प्रैक्टिस करते रहिए फ्रेंड, जिनका भी प्रीलिम्स क्वालिफाई हुआ है, मेंस के लिए ज्यादा टाइम नहीं बचा है। आपको मैं नौ बारह बजे से साढ़े बारह बजे तक इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ाता हूँ, रात में, अ, साढ़े नौ बजे से दस बजे तक मैं इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ाता हूँ। डेली मैं आपको 4 क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ। इसके जो चारों चीजें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ क्या हमने निकाला है। एक तो जब सॉइल पूरी सैचुरेटेड है तब उसमें मॉइस्चर कंटेंट कितना है, बीस पॉइंट चार छह परसेंट है। और दोस्तों जब पूरी सैचुरेट हो गई है तब उसका यूनिट वेट कितना है, 2.095। और ये दोस्तों किसमें है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में है। ध्यान रखिएगा यूनिट वेट जो हमारा आ रहा है वो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में आ रहा है।
और डिग्री ऑफ सैचुरेशन 73.3% है, वॉइड रेशियो 0.55% है, ये आप ध्यान रखिएगा। और यही चीज हमसे पूछी गई थी। बल्क डेंसिटी आपसे पूछी गई थी, कोर कटर मेथड से आपने क्या किया, बल्क डेंसिटी निकाल लिया। तो बिल्कुल ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, साइट पे बिल्कुल ये काम में आती है। सॉइल सैंपल आपने लिया, उसका बल्क डेंसिटी निकाल लिया, उसकी वॉइड रेशियो निकाल लिया, उसकी डिग्री ऑफ सैचुरेशन निकाल लिया। जब उसे पूरा उसके वॉइड सारे पानी से भर गए तब उसका यूनिट वेट कितना है, तब वाटर कंटेंट कितना है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ही प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ssc je में, ये ट्रेंड है। तो इन्हीं क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस करते रहिए। एक ये क्वेश्चन हो गया 20 मार्क्स का, और इससे पहले वाला क्वेश्चन जो हमने सॉल्व किया था वो भी हमने पूरा सॉल्व कर दिया है। तो आज हमने सॉइल के दोनों क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, दो क्वेश्चन और हो गए, तो 53 में से आप सब्ट्रैक्ट करते चले जाइए। पहला क्वेश्चन दोस्तों 15 मार्क्स का है, मैं हाईलाइट कर देता हूं जो चीज गिवन है दोस्तों, ये पहला क्वेश्चन है। और दोस्तों इस कॉन्सेप्ट के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आए हुए हैं, तो इसमें हाईलाइट कर देता हूं जो चीज दी हुई है। तो मैं दोस्तों आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप पेन कॉपी लेके बैठिए और जो चीज गिवन है फटाफट क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे और गिवन अपनी कॉपी में लिख लीजिए। आप साथ साथ सॉल्व करेंगे दोस्तों तो आपकी परमानेंट मेमोरी में ये चीज आ, आ जाएगा और आपकी प्रैक्टिस तुरंत हो जाएगी दोस्तों। और डेली हमारे सेशन हुआ करेंगे दोस्तों, तो आप अपनी प्रिपरेशन के 2 घंटे अगर आप यूट्यूब पे देंगे दोस्तों तो आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों क्या पूछा है, पहली बात तो यह है दोस्तों, ये क्वेश्चन आया हुआ है 15 मार्क्स का ssc je 2004 में। और दोस्तों यहां पर देखिए, पहले तो ये पूछा है what is BOD, BOD पूछा हुआ है 3 मार्क्स का, और फिर उसके बाद चीजों को निकालने के लिए बोला है, वो 12 मार्क्स का पूछा हुआ है, तो 15 मार्क्स का है। और बोला हुआ है कि following observation were made on 2% dilution of waste water, मतलब 2% जब आपने डाइल्यूट कर दिया पानी को तो उसके ऊपर ऑब्जर्वेशन लिखा हुआ है। Dissolved oxygen of the aerated water दोस्तों लिखा हुआ है, एरेटेड वाटर की जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है वो 6 मिलीग्राम पर लीटर है, और डाइल्यूटेड वाटर सैंपल की 5 दिन के बाद जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है वो 1.2 मिलीग्राम पर लीटर है। पूछा है कि 5 दिन के बाद बीओडी कितनी होगी और अल्टीमेट बीओडी कितनी होगी, और अगर डीऑक्सीजनेशन कांस्टेंट आपको दोस्तों दिया हुआ है कि, अ, 0.18 पर डे। तो यहां पर मैं आपको दोस्तों कॉन्सेप्ट बता देता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताता हूं कि बीओडी क्या होती है। तो यहां पर दोस्तों मैं एक लाइन बना देता हूं ताकि ये स्क्रीन से ये ना हो। तो दोस्तों बीओडी पहले तो मैं आपको बताता हूं कि बीओडी क्या होती है। BOD is biochemical oxygen demand, biochemical oxygen demand, biochemical oxygen demand. अब दोस्तों ये होती क्या है ये मैं आपको बता देता हूं कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है। कि देखिए दोस्तों ऑर्गेनिक मैटर के दो पार्ट होते हैं, ऑर्गेनिक मैटर के दो पार्ट, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो देखो, अ, जैसे ही आपके सिस्टम में ऑर्गेनिक मैटर आ जाता है, ये आपका ऑर्गेनिक मैटर है, तो जैसे ही ऑर्गेनिक मैटर आपके सिस्टम में आया तो दोस्तों आपके सिस्टम में माइक्रो ऑर्गेनिज्म जनरेट हो जाते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे, अ, वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, तो बहुत N type of micro organism होते हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्या चाहिए, खाने के लिए, अ, खाना चाहिए और उसे ऑक्सीजन चाहिए। तो उनके दो एसेंशियल पार्ट हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ऑक्सीजन चाहिए और खाना चाहिए। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये biodegradable part of organic matter को कन्वर्ट कर देता है बायोमास में, तो आपके सिस्टम में से ऑर्गेनिक मैटर हट जाता है दोस्तों इस तरीके से। इसे बोलते हैं दोस्तों बायोलॉजिकल एक्टिविटी, बायोलॉजिकल एक्टिविटी।
इसे बोलते हैं बायोलॉजिकल एक्टिविटी। तो दोस्तों ये जो ऑक्सीजन है, कितनी ऑक्सीजन चाहिए कि आपके सिस्टम के ऑर्गेनिक मैटर का बायोडिग्रेडेबल पार्ट हट सके, that is called BOD, biochemical oxygen demand. तो it is the amount of oxygen required for the decomposition of biodegradable part of the organic matter. तो मैं लिख देता हूं, it is the amount of oxygen, it is the amount of oxygen required for, um, it is the amount of oxygen required for decomposition of, decomposition of biodegradable part, biodegradable part, biodegradable part of organic matter, organic matter. तो ये दोस्तों डेफिनेशन हो गई। इतना आप लिख देंगे तो आपको तीन मार्क्स पूरे मिल जाएंगे। यहां नोट के फॉर्म में दोस्तों एक और चीज लिख लीजिए, क्वेश्चन में नहीं पूछा गया बट यहां पर एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि केमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है, सीओडी क्या होती है, केमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या होती है। तो दो-, दोस्तों आप अपनी लैंग्वेज में लिख लीजिएगा यहां पर, ऑर्गेनिक मैटर के दो पार्ट, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। कितनी ऑक्सीजन चाहिए कि ऑर्गेनिक मैटर का बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल पार्ट दोनों डिकम्पोज हो जाएं, दोस्तों उसे बोलते हैं हम chemical oxygen demand, chemical oxygen demand. I hope आपको ये समझ में आ गया होगा और आप साथ-साथ लिख रहे होंगे दोस्तों ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। कभी भी आपको लेक्चर के टाइम पे लगे कि सर आप थोड़ा सा फास्ट पढ़ा रहे हो तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा और मैं, अ, इसको स्लो कर दूंगा, अपनी स्पीड को स्लो कर दूंगा। देखिए दोस्तों बहुत अच्छे सेशन होने चाहिए। जैसे ही आप क्लास के लिए आए दोस्तों, ऑनलाइन क्लास के लिए आपकी तुरंत तैयारी हो जाए, तो मैं ये चाहता हूं। तो आपने बीओडी की डेफिनेशन लिख ली। अब हम दोस्तों इस क्वेश्चन का सेकंड पार्ट देखते हैं जो गिवन है। दोस्तों जो चीज गिवन है आप उसमें से देखिए कि क्या क्या चीज गिवन है। तो दोस्तों एक चीज तो ये गिवन है कि आपने पानी को दो परसेंट डाइल्यूट, टू परसेंट डाइल्यूशन है वेस्ट वाटर का, और दोस्तों डीओ ऑफ एरेटेड वाटर छह मिलीग्राम है। अब दोस्तों यहां पर आपने क्या किया है, डाइल्यूशन आपने कितना किया है, दो परसेंट का डाइल्यूशन दो परसेंट का है। दो परसेंट का डाइल्यूशन मतलब क्या होता है, initial volume upon final volume, initial volume upon final volume. तो ये दोस्तों ये होता है दो परसेंट मतलब क्या हो जाएगा दोस्तों, दो अपॉन हंड्रेड। तो इनिशियल वॉल्यूम टू है और फाइनल वॉल्यूम, अ, ये इसे मान लेते हैं एमएल में मान लेते हैं। तो इनिशियल वॉल्यूम दोस्तों आपने क्या किया, अब आपके पास क्या है, कोई एक सीवेज का सैंपल है, ये आपके पास सीवेज सैंपल है, सीवेज सैंपल है, और इसमें क्या है दोस्तों, ये आपने सीवेज सैंपल लिया और ये दो एमएल है दोस्तों, दो एमएल। अब इसमें आपने क्या किया दोस्तों, जब आपने इसमें अट्ठानवे एमएल प्योर वाटर मिलाया जिसमें ऑक्सीजन भर के है, और इसमें मान लेते हैं dissolved oxygen in this sample, इसमें मान लेते हैं डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन नहीं है, क्योंकि जब ऑक्सीजन नहीं होगी तो क्या होगा दोस्तों, ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन नहीं होगा। तो अब आपको क्या करना पड़ता है, ताकि आपका ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन हो, आपको इसमें प्योर वाटर मिलाना होता है। तो मैं यहां पर पॉइंटर का कलर चेंज करके प्योर वाटर के लिए कलर चेंज कर लेता हूं। तो ये दोस्तों आपने क्या किया, अब आपने इसमें क्या किया, प्योर वाटर मिलाया, प्योर वाटर, या फिर इसे हम क्या बोल देते हैं, aerated water, aerated water. Pure water का मतलब है इसमें कोई भी ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट नहीं है, एरेटेड वाटर आपने इसमें मिला दिया। और ये कितना है दोस्तों, ये है दोस्तों 98 एम एल, 98 एम एल ये है और 2 एम एल ये है। जब आपने इसको मिक्स कर दिया दोस्तों, जब आप मिक्स कर दोगे तो एक अलग सैंपल बनेगा जिसका वॉल्यूम हो जाएगा दोस्तों, और यहां पर दिया हुआ है एरेटेड वाटर का जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है दोस्तों, dissolved oxygen of aerated water ये दिया हुआ है 6 मिलीग्राम पर लीटर, मतलब एक लीटर पानी में दोस्तों 6 मिलीग्राम आपका क्या है, ऑक्सीजन इसमें प्रेजेंट है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन। अब दोस्तों आपने क्या किया, सैंपल जो बन गया आपका, अब जो फाइनल वॉल्यूम बना आपका दोस्तों, ये आपका इनिशियल वॉल्यूम था, ये आपका फाइनल वॉल्यूम बन गया। उसमें दोस्तों क्या चीज है, फाइनल वॉल्यूम आपका जो बना वो ये है दोस्तों diluted sample, diluted sample, diluted sample है। और इसका जो टोटल वॉल्यूम है दोस्तों वो है दोस्तों 100 एम एल, 100 एम एल दोस्तों टोटल वॉल्यूम बन गया। और इसका जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है वो दोस्तों कितना दिया हुआ है कि dissolved oxygen of diluted sample 5 दिन के बाद दोस्तों 1.2 मिलीग्राम पर लीटर है। Dissolved oxygen of diluted sample after 5 days, after 5 days दोस्तों कितना है, 1.2 मिलीग्राम पर लीटर, ये दोस्तों आपको दिया हुआ है। अब बीओडी पूछा है दोस्तों आपसे, तो अगर आप यहां पर ये जो आपका सैंपल है, डाइल्यूटेड सैंपल जो है, इसका इनिशियल डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन निकाल लो कि जब आपने मिक्स किया तब मिक्सचर का डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन अगर आप निकाल लो तो बीओडी आपको निकल आएगा। तो यहां पर आपका फर्स्ट स्टेप क्या है, to find, to find dissolved oxygen of diluted sample, diluted sample, ठीक है। तो ये आपको निकालना है। तो डीओ ऑफ मिक्स का जो फॉर्मूला होता है दोस्तों, DO of mix is equal to dissolved oxygen of aerated water into volume of aerated water plus dissolved oxygen of ये sample into volume of sample upon, दोस्तों ये चीज क्या है, volume of aerated water plus volume of sample. तो ये दोस्तों आपने फॉर्मूला बना दिया। अब इस फॉर्मूले से आपको जो आपने मिक्सचर बनाया है उसमें कितनी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है ये आपको पता चल जाएगा। तो इस मिक्सचर में दोस्तों कितनी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है ये आपको पता चल जाएगा। तो दोस्तों यहां पर क्या है कि DO mix, DO mix dissolved oxygen of aerated water दोस्तों 6 है, वॉल्यूम ऑफ एरेटेड वाटर कितना है दोस्तों 98 एम एल है, plus dissolved oxygen of sample 0 है, वॉल्यूम कितना है 2 एम एल है, अपॉन 98 प्लस 2। तो दोस्तों ये आपने ये चीज तो जीरो हो गई। तो ये दोस्तों जब आप सॉल्व करोगे six into ninety eight divide by hundred, तो ये दोस्तों आ जाएगा 5.88 ग्राम पर एम एल, 5.88 मिलीग्राम पर लीटर। रवि गुप्ता हेलो यार, जुड़ जाइए फटाफट। और इसमें देखिए 5.88 मिलीग्राम पर लीटर। तो कल देखो यार दोस्तों मेरे से क्लास नहीं हो पाई थी, तो उसके लिए मैं फिर से माफी चाहता हूं आप लोगों से। आज आप पूरी कंसंट्रेशन के साथ करिए। डीओ मिक्स हमने निकाल लिया दोस्तों। तो ये जो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है, जैसे ही आपने मिक्स बनाया है, जैसे द मोमेंट आप यहां लिख देता हूं, मोमेंट आपने mixture is prepared. तो ये डिजॉल्व ऑक्सीजन कब है? जब मोमेंट मिक्सचर इज प्रिपेयर्ड, ये तब का डिजॉल्व ऑक्सीजन है। और दोस्तों आपने क्या किया, अब दोस्तों ये जो चीज है, सॉरी, ये जो मिक्सचर आपने बनाया है इसका इनिशियली डिजॉल्व ऑक्सीजन कितना है मिक्सचर का, मिक्सचर का डिजॉल्व ऑक्सीजन दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ 5.88 मिलीग्राम पर लीटर। अब दोस्तों क्या हुआ, 5 दिन के बाद जो डिजॉल्व ऑक्सीजन है वो है 1.2 मिलीग्राम पर लीटर, क्योंकि इसके अंदर दोस्तों बायोलॉजिकल एक्टिविटी हो रही होगी, क्योंकि आपने क्या कर दिया, ऑक्सीजन पहले नहीं थी, अब ऑक्सीजन कहीं से लाके डाल दिया। तो दोस्तों क्या हो रहा होगा इसमें कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या कर रहे होंगे, अब पानी के अंदर जो ऑक्सीजन प्रेजेंट है उससे क्या कर रहे होंगे, ऑर्गेनिक मैटर का बायोडिग्रेडेबल पार्ट डिकम्पोज कर रहे होंगे। तो ऑक्सीजन सिस्टम में से कम हो रही है, तो कम होते होते 5 दिन में कितनी रह गई, 1.2 मिलीग्राम पर लीटर। तो इस फॉर्म, इस चीज से दोस्तों इन दो डेटा से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर हम यहाँ पर निकाल सकते हैं कि बीओडी 5 दिन में बीओडी कितनी हो जाएगी। BOD 5 days equals to formula क्या होता है, DO initial minus DO final. Pankaj Gupta hello यार, DO final into dilution factor, dilution, dilution factor. तो इससे दोस्तों आपने मल्टीप्लाई कर दिया। तो डी, डीओ इनिशियल कितनी है दोस्तों, 5.88 मिलीग्राम पर लीटर माइनस डीओ फाइनल कितना है दोस्तों, 1.2 मिलीग्राम पर लीटर इनटू डाइल्यूशन फैक्टर क्या होता है दोस्तों, final volume upon initial volume. Dilution factor बोला है दोस्तों, डाइल्यूशन रेशियो नहीं है ये, final volume upon initial volume. तो दोस्तों फाइनल वॉल्यूम आपका कितना हो गया था सैंपल का, 5.88 माइनस 1.2, फाइनल वॉल्यूम दोस्तों 100 हो गया था, इनिशियल वॉल्यूम दोस्तों 2 था। तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे दोस्तों 5 दिन की जो बीओडी आ जाएगी, मैं लिख देता हूं यहां पर, 5 दिन की जो बीओडी है दोस्तों ये इसका आंसर आ जाएगा 234 मिलीग्राम पर लीटर। तो ये दोस्तों 6 मार्क्स आपको मिल गए यहां पर बीओडी 5। 5 दिन में कितनी दोस्तों बीओडी कंज्यूम हुई है, 234 मिलीग्राम पर लीटर, इतनी दोस्तों कंज्यूम हो गई है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आपसे क्या पूछा है यहां पर कि अल्टीमेट बीओडी, आपका नेक्स्ट पार्ट क्या है, अल्टीमेट बीओडी आपको फाइंड आउट करना है, अल्टीमेट बीओडी। तो दोस्तों ये लास्ट पार्ट है। तो अल्टीमेट बीओडी का जो फॉर्मूला होता है, बीओडी अल्टीमेट का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों, मैं आपको दोनों लिख के दिखा देता हूं, ये फॉर्मूला इस, ये हमें फाइंड आउट करना है। सर बीओडी कैलकुलेशन में ई बेस कब लेंगे और 10 बेस कब लेंगे? दोस्तों देखिए जैसे, जैसे यही क्वेश्चन है, रवि गुप्ता, आपने देखो जब ये क्वेश्चन देखा, ठीक है, आपको बोल देगा deoxidation constant at base E, तब आपको ई बेस पे लेना है, ठीक है, और सिर्फ के लेना है। जब आपको बोल देगा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो आप 10 बेस पे लेंगे। जैसे इस क्वेश्चन में देखो दोस्तों, इस क्वेश्चन में देखो दोस्तों क्या दिखा हुआ है, डीऑक्सीडेशन कोफिशिएंट दिया हुआ है, बस इतना ही दिया हुआ है। और जनरली हम क्या करते हैं दोस्तों कि रेंज से निकालते हैं, जैसे 0.18 है दोस्तों, ये केडी होता है, क्योंकि म्युनिसिपल सप्लाई का जो आपका क्या होता है डीऑक्सीडेशन कांस्टेंट होता है, उससे भी हम अंदाजा लगा लेते हैं। बट जैसे इस क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है तो आप दोस्तों यहाँ पर 10 बेस पे ले लीजिए। आई होप आपको ये चीज समझ में आई होगी रवि गुप्ता। तो देखो दोस्तों क्या चीज है कि जैसे यहां पर अल्टीमेट बीओडी का फॉर्मूला क्या होता है, BOD five is equal to BOD ultimate into one minus ten, ten की power minus K D into T, ये फॉर्मूला होता है दोस्तों बीओडी 5 का।
और एक बीओडी फाइव का फॉर्मूला हमने दोस्तों ये देख लिया, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ पर बीओडी फाइव, इसको फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हैं, L is equal to L naught one minus ten की power minus K D into T, ये फॉर्मूला भी होता है। तो एल दोस्तों आपका क्या है दोस्तों, मैं अगले पेज पे देख लेता हूं। तो एल कितना है दोस्तों, 234 मिलीग्राम पर लीटर। Ultimate BOD आपको निकालना है, वन माइनस टेन की पावर माइनस के डी की वैल्यू 0.18 दी हुई है दोस्तों, और कितने दिन बाद है दोस्तों, पांच दिन बाद इतनी बीओडी कंज्यूम हुई है। तो एल नॉट अब हमें निकालना है। अब दोस्तों जो ये वीडियो लेक्चर डिप्लोमा होल्डर जो ये वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, जिनका कैलकुलेटर पे इतना हाथ साफ नहीं है, उन स्टूडेंट की बात कर रहा हूं देखो। तो इसको दोस्तों आप कैसे सॉल्व करोगे, एल नॉट निकालना है। तो L naught is equal to क्या हो जाएगा दोस्तों, two thirty four upon one minus ten की power minus zero point one eight into five, ये आपने निकाल लिया। अब दोस्तों यहां पर कैलसी चलाना आपको आना चाहिए। तो कैसे निकालोगे दोस्तों, two thirty four upon one minus one upon ten की power zero point one eight into five, ये दोस्तों अब आप सॉल्व किया जा सकता है। तो ये दोस्तों जब आप सॉल्व कर लोगे तो आपका जो आंसर आ जाएगा दोस्तों यहां पर एल नॉट जो है दोस्तों इसका जो आएगा 267, या इसे हम क्या बोल सकते हैं, अल्टीमेट बीओडी भी बोल सकते हैं, अल्टीमेट, अल्टीमेट बीओडी। तो ये दोस्तों बीओडी अल्टीमेट 267.70 मिलीग्राम पर लीटर। तो इसे कैलकुलेटर से दोस्तों सॉल्व कर लीजिएगा, ये आपका आंसर आ गया 204.54। नहीं पंकज गुप्ता 267.70 आएगा, वेरी गुड यार, ये आंसर आएगा, बहुत सही यार। देखो एक क्वेश्चन हमारा प्रिपेयर हो गया और 15 मार्क्स आपको मिल गए। देखो इतना दोस्तों करना था 15 मार्क्स के लिए। अब देख लो फटाफट दोस्तों क्या स्टेप है। तो ये आपने क्या किया, आपने निकाल लिया, 15 मार्क्स का क्वेश्चन था दोस्तों, बीओडी आपने एक्सप्लेन कर दिया, पूरे 3 मार्क्स आपको मिल गए। फिर आपको डेटा दिया हुआ था, डेटा के हिसाब से आपको क्या निकालना था दोस्तों, बीओडी पहले निकाल, डीओ मिक्स निकालना था, तो डीओ मिक्स के भी दोस्तों 2 मार्क्स हैं। उसके बाद डीओ मिक्स के बाद बीओडी 5 निकालने के दोस्तों क्या चीज है, ये 4 मार्क्स इसके हैं, 6 मार्क्स हो गए, और दोस्तों अल्टीमेट बीओडी निकालने के फिर 6 मार्क्स है। इतना निकालने के दोस्तों 15 मार्क्स थे। तो दोस्तों आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े क्या दोस्तों, कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए फटाफट कि सर समझ में आ गया ये क्वेश्चन, और अगले क्वेश्चन पे आप बढ़ जाइए। तो 53 में से दोस्तों पहला क्वेश्चन हमने कर लिया है, 267, बिल्कुल सही यार, हाँ मिलीग्राम पर लीटर, देखो सही लिखा हुआ है। अब दोस्तों अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, तो डेली हम दोस्तों 4 क्वेश्चन करेंगे। आज हमने ये दो, इस सेशन में दोस्तों हमने 2 क्वेश्चन कर लिए, एक क्वेश्चन तो हमने ये कर लिया। अगला क्वेश्चन हमारा ssc je 2005 का है और ये 10 मार्क्स का है दोस्तों, और ये डिजाइन का क्वेश्चन है। तो दोस्तों आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, एक बार कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए कि हाँ सर बढ़िया चल रहा है इसी स्पीड से, ठीक है। सुशील हुड्डा बिल्कुल ठीक है। पंकज यार आगे बढ़ते हैं। देखो 10 मार्क्स का अगला क्वेश्चन करते हैं दोस्तों, ssc je का ये 2005 का है, तो मैं हाईलाइट कर देता हूं क्या पूछा गया है, साथ साथ लिखते रहिएगा दोस्तों, ये डिजाइन का क्वेश्चन है और फटाफट आप लिखिए, ठीक है, बढ़िया।
देखो अगला क्वेश्चन दोस्तों 10 मार्क्स का है, SSC JE 2005 में आया हुआ है। क्या लिखा हुआ है, आपको फाइंड करना है, डायमेंशन आपको फाइंड करने हैं for continuous flow rectangular settling tank. तो सेटलिंग टैंक, सेडिमेंटेशन टैंक आपको डिजाइन करना है, जिसमें दोस्तों क्या आ रहा है, एवरेज इसमें हर दिन आपका कितना पानी आ रहा है, चौबीस इंटू टेन की पावर फाइव लीटर पर डे पानी इसमें आ, इतना इसमें इसमें वाटर आ रहा है। इसमें जो डिटेंशन रॉ वाटर का जो डिटेंशन पीरियड है वो छह घंटे पानी आपको रोकना है। सर रिपीटेड के अलावा इंपॉर्टेंट भी करवा देना, बिल्कुल करवा दूँगा यार अंकुर कटियार, बिल्कुल करवाऊँगा यार। देखो क्या होता है कि जो क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में कई बार पूछे गए हैं दोस्तों, मेरी प्रायोरिटी वही रहेगी कि पहले मैं उन्हें कराऊं, उसके बाद भी दोस्तों मैंने कुछ कन्वेंशनल क्वेश्चन कराए हुए हैं, तो 53 क्वेश्चन के अलावा भी मैं आपको क्वेश्चन कराऊँगा, ऐसा नहीं है कि मैं यहीं थम जाऊँगा। तो पहले मेरा दोस्तों टारगेट ये है कि मैं रिपीटेटिव क्वेश्चन जो आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में उन्हें सॉल्व करा दूँ। तो दोस्तों फटाफट यहाँ पर आप गिवन लिख लीजिए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, आपको कुछ कोडल प्रोविजन यहाँ पर याद करने पड़ेंगे। तो दोस्तों सबसे पहली चीज आपको क्या ध्यान रखनी है कि डिस्चार्ज कितना आ रहा है, एवरेज डिस्चार्ज दोस्तों इस टैंक में कितना आ रहा है, वो आ रहा है चौबीस इंटू टेन की पावर पांच लीटर पर डे। एक दिन में चौबीस इंटू टेन की पावर पांच लीटर पर डे आ रहा है, ठीक है। तो इतना डिस्चार्ज आ रहा है और आपको बोला है कि जो डिटेंशन टाइम है, पानी कितनी देर टैंक में रुक रहा है दोस्तों, छह घंटे के लिए रुक रहा है, सिक्स आवर्स के लिए रुक रहा है। तो ऐसा टैंक बनाना है जिसमें इतना डिटेंशन टाइम भी हो जाए और इतना डिस्चार्ज आपका एवरेज आ जाए। तो देखो दोस्तों यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले मैं तो आपको ये चीज बताता हूं कि जो आपके सेडिमेंटेशन टैंक होते हैं, जैसे मान लीजिए सेडिमेंटेशन टैंक कुछ मैंने ऐसे बना दिया, रेक्टेंगुलर टैंक होते हैं, ये अलोंग द लेंथ आप देख रहे हैं सामने से खड़े होके, तो जब आप सामने खड़े हैं टैंक के तो आपको ऐसा दिखेगा। तो इसमें आपको क्या दिखेगा दोस्तों, लेंथ दिखेगी टैंक की, टैंक की हाइट दिखेगी, ठीक है दोस्तों। और इसकी इधर तरफ दोस्तों क्या है, इसके इधर तरफ दोस्तों इसकी विड्थ होती है टैंक की। तो ऐसा टैंक आपको बनाना है। तो दोस्तों ये तो आपका फ्रंट व्यू हो गया, तो ये दोस्तों है इसका फ्रंट व्यू। तो पूरा डिजाइन करना है दोस्तों, देखिए फ्रंट व्यू हो गया। अब दोस्तों अगर मैं क्रॉस सेक्शन बनाऊं और टॉप व्यू दोस्तों क्या दिखेगा, क्रॉस सेक्शन अगर मैं बनाता हूं दोस्तों तो ये हाइट है, ये दोस्तों क्रॉस सेक्शन है, विड्थ आपको साइड से दिखेगी और हाइट आपको ऐसे दिखेगी। तो ये दोस्तों क्या चीज है, ये इसका क्रॉस सेक्शन है, क्रॉस सेक्शन दिख गया आपको, फ्रंट व्यू दिख गया दोस्तों। अब अगर मैं प्लान बताऊं दोस्तों तो ये ऊपर से जब आप देखोगे दोस्तों तो प्लान ऊपर से देखने में दोस्तों आपको क्या दिखेगा, लेंथ दिखेगा और दोस्तों क्या दिखेगा, विड्थ दिखेगी। तो ये दोस्तों प्लान है जब आप ऊपर से देखोगे तो ये लेंथ, विड्थ और हाइट, ये तीन चीजें हमें डिजाइन करनी होती है। तो ये दोस्तों प्लान आ गया, ये क्रॉस सेक्शन आ गया, ये फ्रंट व्यू हो गया। और एक और नोट यहां पर आप अपने आप लिख लीजिए कि हर एक सेडिमेंटेशन टैंक एक कंसर्न साइज पार्टिकल के लिए डिजाइन होता है। तो दोस्तों इसमें जब आप पानी को रोक देते हैं, मान लीजिए ये टैंक है, इसमें आपने पानी रॉ वाटर को भर दिया जिसमें सस्पेंडेड सॉलिड है दोस्तों। अब होता क्या है कि सस्पेंडेड सॉलिड क्या होते हैं, पानी के मुकाबले भारी होते हैं, जिससे कारण क्या होता है, वो अपने सेल्फ वेट के कारण इतने भारी हैं कि खुद के वेट के कारण ये यहाँ पर बॉटम ऑफ द टैंक में सेटल हो जाएँगे। इसी का फायदा हम उठाते हैं। बट हमने क्या करना है, कुछ देर के लिए पानी को रोक के रखना है टैंक में। कितनी देर के लिए रोक के रखना है दोस्तों, लिखा हुआ है क्वेश्चन में छह घंटे के लिए रोक के रखना है। तो यहां पर आपको दो तीन चीजें यहां पर नोट कर ली है। Every sedimentation tank, every sedimentation tank is designed for, is designed for particular size of particle, particular size of particle, particle, ठीक है, and settling velocity, settling velocity of that particle, of that particle is known as overflow rate, overflow rate. तो ये दोस्तों आपको नोट करके लिखना है, ये ओवरफ्लो रेट होता है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ओवरफ्लो रेट आपने बता दिया। अब मैं आपको कुछ डिजाइन पैरामीटर लिखवा देता हूं, आप बाय हार्ट उन्हें याद कर लीजिए। Q is equal to 600 metre cube per day. नहीं, डिस्चार्ज नहीं निकालना है यहां पर पंकज गुप्ता, हमें तो यहां पर डायमेंशंस निकालनी है, लेंथ, विड्थ और हाइट निकालनी है। डिस्चार्ज तो आपको दिया हुआ है ना, चौबीस इंटू टेन की पावर लीटर। अच्छा, आपने इसे मीटर क्यूब पर डे में कन्वर्ट कर दिया, हाँ ठीक है, इसकी जरूरत पड़ेगी, हम आगे देखते हैं। <coughs> अब some design parameter for continuous flow type, continuous flow type tank. तो दोस्तों ये डिजाइन पैरामीटर हमने को देखने हैं, तो डिजाइन पैरामीटर फटाफट लिख देता हूं दोस्तों। जनरली टीडी, टीडी क्या होता है, डिटेंशन टाइम, कितनी देर के लिए पानी उसमें रुकेगा। तो ये दोस्तों डिटेंशन टाइम है, डिटेंशन टाइम। तो डिटेंशन टाइम दोस्तों टैंक का कितना होता है, चार से आठ घंटे के होता है for plain sedimentation, for plain sedimentation. और ये दोस्तों होता है दो से चार घंटे for coagulation aided sedimentation, coagulation aided sedimentation, ठीक है। अब दोस्तों ये टाइम पीरियड हो गया। उसके बाद दोस्तों क्या चीज होता है, tanks are designed for, Tanks are designed for maximum daily discharge, maximum daily discharge, maximum daily discharge. और ये क्या होता है दोस्तों, Q D is equal to क्या होता है, 1.8 times of the average daily discharge, average daily discharge. एक तो ये चीज आपको याद रखनी पड़ेगी। और दूसरा क्या होता है दोस्तों, जनरली जो ओवरफ्लो रेट होता है, ओवरफ्लो रेट ऑफ टैंक जो होता है दोस्तों, वो किस रेंज में होता है, 12,000 से 18,000 litre per metre square per day, ये होता है दोस्तों। तो ये होता है प्लेन सेडिमेंटेशन के लिए, फॉर प्लेन सेडिमेंटेशन। और दोस्तों ये इसकी वैल्यू होती है, इसको हम क्या लिख सकते हैं, लीटर को मीटर क्यूब में अगर चेंज करना पड़ेगा, 12 से 18 is good daily discharge. Good daily discharge क्या होता है यार, 1.8 अ गुड डेली डिस्चार्ज, ये मुझे समझ में नहीं आया आप क्या बोल रहे हैं। 12 से 18 metre cube per metre square per day average, हाँ ठीक है, एवरेज डेली डिस्चार्ज, ठीक है। तो ये दोस्तों हो गया प्लेन सेडिमेंटेशन के लिए। और ये 24 से 30 होता है दोस्तों metre cube per metre square per day for coagulation aided sedimentation, for coagulation aided sedimentation. तो ये दोस्तों हो गया ओवरफ्लो रेट का आपने डेटा लिख लिया। और दोस्तों इसमें क्या होता है, टैंक का जो लेंथ बाय विड्थ का जो रेशियो होता है जनरली हम 4 रखते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इन पैरामीटर से दोस्तों, क्योंकि काफी चीजें नहीं दी हुई हैं, आपको सारी चीजें अज्यूम करके आंसर निकालना है। तो हमने क्या किया दोस्तों, length by width is equal to 4 ले लिया। अब हम डिजाइन करते हैं। गिवन क्या है क्वेश्चन में दोस्तों, एवरेज डिस्चार्ज जो उसमें आ रहा है टैंक में वो आ रहा है 24 इंटू कहां गया, 24 इंटू टेन की पावर 5 लीटर पर डे, 24 इंटू टेन की पावर 5 लीटर पर डे दोस्तों डिस्चार्ज आ रहा है। और कितनी देर पानी रुक रहा है, डिटेंशन टाइम दोस्तों कितना है, 6 आवर है। मतलब कहीं ना कहीं हमने ये बता दिया ये जो टैंक है प्लेन सेडिमेंटेशन के लिए यूज हो रहा है, कोगुलेशन एंड सेडिमेंटेशन आप नहीं कर रहे हो, तो ये आपने निकाल लिया। अब आपको पता है कि जो मैक्सिमम डेली डिस्चार्ज होता है 1.8 times of the average daily discharge, ये हो जाता है दोस्तों 1.8 into average daily discharge is 24 into ten की पावर 5 लीटर पर डे। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे दोस्तों 20 तो लीटर्स पर डे, तो ये इसे सॉल्व नहीं करता हूं दोस्तों, आप खुद ही कैलकुलेटर से सॉल्व कर लीजिएगा, लीटर पर डे है, ठीक है। ये आपका मैक्सिमम डेली डिस्चार्ज आ गया। उसके बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, डिटेंशन टाइम आपको पता है 6 घंटे है। उसके बाद दोस्तों मैं एज्यूम कर लेता हूं एक assume overflow rate of tank, assume overflow rate of tank. Overflow rate of tank दोस्तों क्या हो जाएगा, अ, हम अज्यूम कर लेते हैं 15,000 litre per metre square per day. तो ये चीज हो गया दोस्तों, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखिए, हमें पता है दोस्तों discharge is equal to area into velocity होता है, ठीक है ना। अब जब भी कभी ओएफआर लिया जाता है, मतलब settling velocity of the concern size particle, तो दोस्तों यहां पर देखो, अ, इस डायग्राम में देखो, जब पार्टिकल सेटल कर रहा होगा तो इसके पर, इसके परपेंडिकुलर, इस वेलोसिटी के परपेंडिकुलर कौन सा एरिया मिलेगा आपको, ये बहुत ध्यान से मेरे हाथ को देखिए। अगर ये वेलोसिटी, पार्टिकल की वेलोसिटी ये है, तो पार्टिकल कौन सा क्रॉस सेक्शन एरिया मिलेगा दोस्तों, यहां पर प्लान एरिया मिलेगा। प्लान एरिया कौन सा है, लेंथ इनटू विड्थ है। तो दोस्तों मैं यहां पर क्या लिख सकता हूं कि यहां पर मैं लिख सकता हूं जो डेली डिस्चार्ज है प्लान एरिया इनटू वेलोसिटी कौन सी मिलेगी दोस्तों, settling velocity, settling velocity of concern size particle. और settling velocity of concern size particle हम दोस्तों क्या लिखते हैं, daily discharge, maximum daily discharge is equal to plan area into settling velocity क्या है, ओवरफ्लो रेट है, जो आपने कितनी ली है दोस्तों, 1500 litre per metre square per day. अब क्यूडी कितना है दोस्तों, मैक्स, मैक्सिमम डेली डिस्चार्ज है, ये litre per day per metre square में है, ठीक है। तो ये आपका है दोस्तों 1.8 इंटू 24 इंटू 10 की पावर 5, तो ये है दोस्तों 1.8 इंटू 24 इंटू 10 की पावर 5, ये दोस्तों किसमें है, लीटर पर डे में। Is equal to plan area क्या है, plan area length into width है, is equal to overflow rate कितना है दोस्तों, 15,000 litre per metre square into day per day. तो दोस्तों ऐसे लिखा जाता है, litre per metre square per day ऐसे लिखा जाता है। तो एल इंटू बी जो आपका प्लान एरिया है वो दोस्तों कितना हो जाएगा, 1.8 इंटू 24 इंटू 10 की पावर 5 अपॉन 1500, और ये दोस्तों लीटर पर डे में है, और ये दोस्तों किसमें है, अ, 1500 litre per metre square per day. तो दोस्तों डायमेंशन वाइज ये कैंसिल आउट हो गया, ये भी कैंसिल आउट हो गया, तो ये आपका एल इंटू बी दोस्तों आपका जो आंसर आ जाएगा ये आपका आएगा फ्रेंड्स 288 आ जाएगा ये, ठीक है, 15,000 है, सॉरी ये 15,000 है, तो ये दोस्तों 288 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। और यहां पर आपको अज्यूम करना पड़ेगा, अज्यूम लेंथ बाय विड्थ जो रेशियो है दोस्तों 4 है, तो एल को हम क्या लिख सकते हैं सर, डिटेंशन पीरियड 6 घंटे है, 6 घंटे है, हाँ पंकज गुप्ता 6 घंटे, अभी डिटेंशन टाइम का यूज ही नहीं है, वो तो वॉल्यूम निकालने में आएगा, तो अभी हमने ये चीज नहीं की है। तो लेंथ इंटू विड्थ को हम क्या लिख सकते हैं, लेंथ को 4 टाइम्स ऑफ विड्थ लिख सकते हैं, तो इसको यहां पर पुट कर देते हैं, तो four B into B is equal to two eighty eight. तो यहां से दोस्तों विड्थ आपकी आ जाएगी 8.48 मीटर। तो इसे दोस्तों हम क्या मान लेते हैं, इसको मैं अज्यूम कर लेता हूं 9 मीटर, विड्थ 9 मीटर है तो लेंथ कितनी हो जाएगी दोस्तों, 4 इंटू 9 मीटर that is 36 metre. तो दोस्तों लेंथ आ गया और विड्थ आ गया। अब आपको क्वेश्चन में दोस्तों डिटेंशन टाइम दिया हुआ है, तो दोस्तों आपको अगर वॉल्यूम निकालना है, वॉल्यूम ऑफ टैंक, वॉल्यूम ऑफ टैंक अगर आपको निकालना है तो आप क्या करो, डेली डिस्चार्ज को डिटेंशन पीरियड से मल्टीप्लाई कर दो। और डायमेंशन वाइज देखोगे तो डिस्चार्ज का डायमेंशन क्या होता है, वॉल्यूम बाय टाइम, और दोस्तों डिटेंशन टाइम क्या है, टाइम है। तो दोस्तों ये वॉल्यूम आ जाएगा कि नहीं डायमेंशन वाइज अगर आप देखोगे तो। तो वॉल्यूम ऑफ टैंक अगर आपको निकालना है in metre cube, in metre cube, तो ये कितना है दोस्तों, 1.8 point eight into twenty four into ten की पावर फाइव, ये दोस्तों लीटर पर डे में है। डिटेंशन पीरियड कितना है दोस्तों, 6 घंटे है। अब आपको आंसर अगर मीटर क्यूब में चाहिए तो दोस्तों मैं यहाँ पर पेन का कलर चेंज कर देता हूं और ये दोस्तों रेड कर देता हूं। ये दोस्तों लीटर को मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है दोस्तों 10 की पावर माइनस थ्री, लीटर को अगर आपको मीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है तो 10 की पावर माइनस थ्री, तो ये आपका कितना हो गया मीटर क्यूब में। अब ये डे में है दोस्तों, ये आवर में है, तो आप क्या करो दोस्तों, आवर को अगर आपको डे में कन्वर्ट करना है तो दोस्तों 24 से जब आप डिवाइड करोगे, एक दिन में 24 घंटे होते हैं, तो ये चीज डे में कन्वर्ट हो गया, मीटर क्यूब में कन्वर्ट हो गया, तो ये दोस्तों कितना आ गया, वॉल्यूम आ गया मीटर क्यूब में। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। तो वॉल्यूम आ गया मीटर क्यूब में। अब आपको क्या चाहिए दोस्तों, अब आपको चाहिए डेप्थ चाहिए, तो यहां पर फिर से ये ब्लू कर देता हूं। अगर आपको डेप्थ चाहिए, depth of tank, depth of tank चाहिए दोस्तों, तो आप क्या करो, volume of tank, volume of tank upon दोस्तों क्या चीज हो जाएगा, प्लान एरिया, प्लान एरिया, तो ये आपका हो जाएगा। तो आपको पता भी है वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है, length into width into H होता है। तो अगर आपको एल इंटू बी चाहिए तो वॉल्यूम बाई एच हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला हमने यूज किया है। तो अब देखो दोस्तों वॉल्यूम ऑफ टैंक क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ टैंक दोस्तों हमने यहां पर निकाल रखा है, कितना है दोस्तों ये 1.8 point eight into twenty four into ten की power five into six divide by twenty four into plan area कितना है दोस्तों 288 मीटर स्क्वायर है। तो इसे जब आप सॉल्व करोगे दोस्तों जो डेप्थ है आपकी कितनी आ जाएगी, 3.7 मीटर आ जाएगी। तो आपने तीनों चीज निकाल ली है, डेप्थ भी निकाल ली, लेंथ और विड्थ दोनों चीज निकाल ली है। तो दोस्तों यहां पर मैं हाईलाइट कर देता हूं जो जो चीज हमने निकाली है। ये हमने डेप्थ निकाल ली 3.7 मीटर और टैंक की लेंथ निकाल ली 36 मीटर, दोस्तों विड्थ निकाल ली 9 मीटर। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो डायग्राम है इसमें हम प्लॉट कर देंगे। तो आपके हिसाब से जितना भी डिस्चार्ज आ रहा है इसमें, तो लेंथ दोस्तों कितनी है 36 मीटर, डेप्थ दोस्तों कितनी है 3.7 मीटर और विड्थ दोस्तों कितनी है 9 मीटर। और यहां पर एक नोट लिख लीजिएगा, नोट करके आप लिख लीजिएगा provide, provide free board of, provide free board of point तीन मीटर। हम दोस्तों क्या करते हैं, एडिशनल डेप्थ लेके चलते हैं। तो ये मैं ब्लू से दिखा देता हूं, इतनी एक्स्ट्रा आपने डेप्थ ले ली, तो ये जो एडिशनल डेप्थ है दोस्तों कितनी है, पॉइंट तीन मीटर एडिशनल आपने ले ली। ये दोस्तों कितनी है, पॉइंट तीन मीटर। तो ये मैंने टैंक का पूरा डायग्राम बना दिया, जिससे आपका क्या हो गया दोस्तों, पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया और दोस्तों आपको पूरे मार्क्स मिल गए। तो दोस्तों इसका मैं वेटेज देख लेता हूं, और ये 10 मार्क्स का था।
सो गाइस I hope आज का सेशन आप लोगों को बढ़िया लगा होगा। unacademy पे बैचेस स्टार्ट हो गए हैं और गाइस अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा हो, पहला काम आप जरूर करिएगा कि आप मेरा Telegram channel A S M live search कर लीजिए या फिर unacademy सर्विंग सर्च कर लीजिए। चैनल का नाम है unacademy सर्विंग और एड्रेस जो है वो है ए एस एम लाइव। तो आप कुछ भी सर्च कर लीजिए, आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। जरूर यार इसे ज्वाइन कर लीजिए, जरूर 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 ज्वाइन कर लीजिए यार, ठीक है। क्योंकि जितना भी स्टडी मटेरियल है, पीडीएफ है, वो मैं इस टेलीग्राम चैनल पर डालता हूँ ताकि आपकी कोई भी क्लास मिस ना हो और कोई भी आपका जो मटेरियल है, स्टडी मटेरियल, वो भी आपसे मिस ना हो और आपको प्रॉपर तरीके से स्टडी मटेरियल मिल जाए। तो सेशन अच्छा लगा हो तो यार unacademy ऐप पे भी आप मुझे डेडिकेशन दे सकते हैं और इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you so much guys, next lecture में मिलेंगे। Thank you so much everyone.